हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और ज़बरदस्त होंगे। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं पी वाई क्यू सीरीज, जहां पे हम आपको डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में टीजीटी साइंस के जितने भी पूछे हुए क्वेश्चन होंगे उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और शुरुआत करेंगे DSSSB TGT natural science से। इसके बाद हम आपको केवीएस, एनवीएस सब जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं सबको डिस्कस यहाँ पे करेंगे, वो भी फुल एक्सप्लेनेशन के साथ। तो सबसे पहले हमने आपको स्ट्रेटजी वाले वीडियो में भी बताया था DSSSB में किस तरह से क्वेश्चन का मतलब पैटर्न क्या होता है, किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक बार दोबारा बता देते हैं, जो DSSSB का एग्जाम होता है यहाँ पे क्या होता है, हंड्रेड क्वेश्चन हमारा जनरल पेपर होता है और हंड्रेड क्वेश्चन होता है सब्जेक्ट कंसर्न से, जहाँ पे आपको हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस जो भी आपका सब्जेक्ट कंसर्न है वो हंड्रेड मार्क्स का आता है। तो आप एक बात याद रखना, जनरल पेपर के चक्कर में अपने सब्जेक्ट कंसर्न को मत छोड़ना और सब्जेक्ट कंसर्न के चक्कर में अपने जनरल पेपर को मत छोड़ना, अदरवाइज सिलेक्शन नहीं होगा। आपको क्या करना है, जितने भी सब्जेक्ट हैं हर एक सब्जेक्ट पे इक्वल टाइम देना है, तभी आपका सिलेक्शन यहाँ पे होगा। तो हम आपको जो प्रिपरेशन करवाएंगे वो होगा हमारा हंड्रेड मार्क्स का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पे इन सबका जो है एक्सप्लेनेशन क्या होगा। तो देखिए, सबसे पहले याद रखना, जो DSSSB का एग्जाम है, जो ये हंड्रेड क्वेश्चन सब्जेक्ट कंसर्न में पूछे जाते हैं, यहाँ पे आपको फोर्टी क्वेश्चन जो होते हैं वो बायोलॉजी से होते हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन केमिस्ट्री के होते हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन फिजिक्स के होते हैं और टेन क्वेश्चन जो होता है वो होता है आपका पीडागोगी यानी साइकोलॉजी से। तो याद रखना, यानी आज के इस लेक्चर में हम जो है फोर्टी क्वेश्चन बायोलॉजी के डिस्कस करने वाले हैं और हमारा अप्रोच क्या रहेगा, तो हम आपको जो है यहाँ पे DSSSB TGT natural science के टोटल दस सेट सॉल्व करवाएंगे। और यहाँ पे हमारा जो अप्रोच रहेगा वो ये रहेगा कि हम जो है फोर्टी क्वेश्चन जो बायोलॉजी के हैं उसको एक लेक्चर में, फिर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन केमिस्ट्री के एक लेक्चर में, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन फिजिक्स के एक लेक्चर में, यानी हम एक सेट को सॉल्व करने के लिए थ्री वीडियो में डिस्कस करेंगे ताकि कोई मिक्सअप ना हो और जितने भी कॉन्सेप्ट हों वो आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। ये नहीं कि एक क्वेश्चन बायोलॉजी का आया फिर केमिस्ट्री का आया, इस तरह से मतलब थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं और इस तरह से मज़ा भी नहीं आता। तो I hope ये जो है एक बेस्ट स्ट्रेटजी होगी क्वेश्चन को सॉल्व करने की कि हम सबसे पहले जो है बायोलॉजी का पूरा पोर्शन सॉल्व कर लेंगे, फिर केमिस्ट्री का, फिर फिजिक्स का। तो आप टेंशन मत लेना, यहाँ पे हम सब कुछ कंप्लीट करवाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following organism is an example for holozoic nutrition. हम आपको बता देते हैं, जो DSSSB का हमने दस सेट पूरा इसका एक जनरल व्यू लिया तो वहां पे हमको ये दिखा, जैसे अभी इस सेट में क्या पूछा गया है, होलोजोइक न्यूट्रिशन का एग्जाम्पल क्या है।
और इसके नेक्स्ट सेट में ही क्या पूछा गया, कीमोट्रोपिक न्यूट्रिशन का एग्जाम्पल क्या है। यानी यहाँ पे आप देखेंगे कॉन्सेप्ट जो है बार बार रिपीट होते हैं। तो एक बात याद रखना, DSSSB में कॉन्सेप्ट कई बार रिपीट हुए हैं, तो जो भी हम आपको एक्सप्लेनेशन देंगे उसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि जो आपका एग्जाम होने वाला है वहाँ पे आपको इस कॉन्सेप्ट से बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। और यहाँ पे हम कोशिश करेंगे जितना भी एक्सप्लेनेशन है हम यहाँ टोटल लिख नहीं सकते, तो हम खुद को उसका नोट्स बना के आपको टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे अगर आप लोग बोलेंगे तो। तो यहाँ पे क्या है, which of the following organism is an example of holozoic nutrition. Holozoic nutrition का एग्जाम्पल क्या है, अमीबा, बैक्टीरिया, फंजाई या फिर वायरस। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जब बात करते हैं न्यूट्रिशन की यानी पोषण की, तो यहाँ पे जो न्यूट्रिशन होता है वो टू टाइप्स का होता है, जो कि आप लोगों को पता भी होगा। न्यूट्रिशन क्या होता है, न्यूट्रिशन टू टाइप्स का होता है। एक होता है हमारा ऑटोट्रोफ, एक होता है हेटरोट्रोफ। यानी जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें टू टाइप्स के न्यूट्रिशन पाए जाते हैं, एक ऑटोट्रोपिक न्यूट्रिशन, एक हेटरोट्रोपिक न्यूट्रिशन। अब यहाँ पे जो ऑटोट्रोपिक न्यूट्रिशन है ये आपको पता होगा, पेड़ पौधों द्वारा जब स्वयं उनका भोजन बनाया जाता है तो ये होता है ऑटोट्रोप। जहाँ पे हम इसके भी नेक्स्ट डिवीजन करते हैं इसका जब, तो यहाँ पे हमको मिलता है फोटो ऑटोट्रोप और एक मिलता है कीमो ऑटोट्रोप। यानी ऑटोट्रोप में भी फर्दर टू डिवीजन है, एक तो फोटो ऑटोट्रोप, एक कीमो ऑटोट्रोप। ऑटोट्रोप ऑटोट्रोप यानी ऑटो मीन्स क्या होता है, सेल्फ यानी स्वयं, यानी और फोटो मीन्स क्या होता है, लाइट, यानी जब लाइट के प्रेजेंस में स्वयं भोजन बनाया जाएगा, फूड का फॉर्मेशन किया जाएगा, तो वो होगा फोटो ऑटोट्रोप, जो कि हमारे होते हैं, जैसे इसमें एग्जांपल क्या हो जाएगा, प्लांट एंड यूग्लीना। लेकिन जब बात करते हैं कीमो ऑटोट्रोप, तो कीमो यानी क्या हो गया, केमिकल, ऑटो मीन्स स्वयं यानी सेल्फ, यानी जब केमिकल के द्वारा स्वयं भोजन बनाया जाता है तो यहाँ पे क्या आता है हमारा कीमो ऑटोट्रोप। और कीमो ऑटोट्रोप में क्या क्या आता है एग्जाम्पल, आपको एग्जाम्पल पे फोकस करना है क्योंकि आपसे इसी तरह से पूछा गया है कि होलोजोइक का एग्जाम्पल क्या है, पैरासिटिक का एग्जाम्पल क्या है, इस तरह से। तो जो कीमो ऑटोट्रोप होते हैं उनमें कौन कौन, मतलब कौन कौन आते हैं, इसका एग्जाम्पल क्या होगा, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। जितने भी बैक्टीरिया नाइट्रीफिकेशन में हेल्प करते हैं वो सब क्या होते हैं, कीमो ऑटोट्रोप। और यहाँ पे iron bacteria, sulphur bacteria, hydrogen bacteria, ये सब के सब क्या होते हैं, कीमो ऑटोट्रोप। तो इसको आप जो है याद रखना। और फोटो ऑटोट्रोप में क्या क्या आते हैं, प्लांट, यूग्लीना, और यहाँ पे आपका हो जाएगा फोटोसिंथेटिक सल्फर बैक्टीरिया, और यहाँ पे ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, माफ करना पर्पल सल्फर बैक्टीरिया और ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, और यहाँ पे आपका ब्लू ग्रीन एल्गी, और यहाँ पे आपका ये मतलब एग्जाम्पल हो गए फोटोऑटोट्रॉफ के और कीमोऑटोट्रॉफ के। इसको आप क्या करना, इस तरह से डिवाइड करना और इसके एग्जाम्पल नोट कर लेना। अब यहाँ पे देखिए हेट्रोट्रॉफ, हेट्रोट्रॉफ में क्या क्या आता है, इसका जब हम फर्दर डिवीजन करते हैं तो यहाँ पे हमको थ्री टाइप्स मिलते हैं। एक होता है हमारा सेप्रोफिटिक, एक होता है पैरासिटिक और एक होता है होलोजोइक। तो जो सेप्रोफिटिक, सेप्रोफिटिक न्यूट्रिशन क्या होता है, जब कोई ऑर्गेनिज्म फूड को अपने बॉडी के बाहर तोड़ता है, यानी organism break down food outside their body, यानी जब वो अपने बॉडी के बाहर फूड को ब्रेक डाउन करता है। अब, अब फूड को अपने बॉडी के बाहर ब्रेक डाउन करता है, इसका मतलब यह है कि उसके अंदर कोई भी एलिमेंट्री कैनाल नहीं होगी, मतलब कोई भी आहार नाल नहीं होगा जिस तरह से हम लोगों में होता है। तो सेप्रोफिटिक का एक खास बात याद रखना कि ये जो है भोजन को अपने शरीर के बाहर ही तोड़ देते हैं, उसके बाद इसको इंगल्फ करते हैं। तो यहाँ पे सेप्रोफिटिक का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, फंजाई, ब्रेड मोल्स जो कि एक फंजाई ही है, और ईस्ट हो गया जैसे यहाँ पे फंजाई ही है, और मशरूम, ये सब क्या है, फंजाई हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने पढ़ लिया कि सेप्रोफिटिक का एग्जाम्पल फंजाई है, तो आप इसके साथ ये भी याद रखना कि फंजाई में आते क्या क्या हैं। आपसे डर मतलब वो तो सबको पता है कि सेप्रोफिटिक में फंजाई आते हैं, लेकिन वो आपको फंजाई नहीं लिख के देगा, यहाँ पे वो आपको फंजाई का एग्जाम्पल देगा। इसीलिए हम बोलते हैं कि एग्जाम्पल भी याद रखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि यहाँ पे आपको फंजाई ना देके वो ईस्ट बोल देगा, मशरूम बोल देगा, कोई भी फंजाई का नाम लिख देगा, तो आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए पैरासिटिक न्यूट्रिशन, जब हम बात करते हैं पैरासिटिक न्यूट्रिशन की, तो यहाँ पे क्या होता है, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि किसी के बॉडी पे डिपेंड होते हैं। जैसे हम बात करते हैं जू की, यानी लाइस की, जो कि हमारे सिर में होते हैं, तो ये क्या करते हैं, हम मतलब हमारे बॉडी से ब्लड को सक करते हैं, यानी वो हम पे निर्भर रहते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए, इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, पैरासिटिक, यानी जो कि दूसरे पर निर्भर रहते हैं। तो हम क्या बोल सकते हैं, organism derive food from the body of another living organism, जो कि दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपना फूड लेते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, पैरासिटिक न्यूट्रिशन। यहाँ पे हम क्या क्या एग्जाम्पल बोल सकते हैं, यहाँ पे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं टेप वॉर्म का, और यहाँ पे लाइस यानी जू, और आपने पढ़ा होगा बाउचेरिया बैंक्रॉफ्टाई जो कि क्या कॉज करता है, फाइलेरियासिस। तो ये सब क्या हो गए, ये सब परजीवी होते हैं जो कि हमारे मतलब शरीर के कुछ अंदर होते हैं कुछ बाहर। तो जो हमारे शरीर के अंदर होते हैं, जैसे यहाँ पे टेप वॉर्म ही हो गया, तो ये क्या होता है, इंडो पैरासाइट, यानी जो हमारे शरीर के अंदर होंगे वो होंगे इंडो पैरासाइट। जो शरीर के बाहर यानी जो लाइस होता है वो हमारे शरीर के बाहर होता है, ना कि अंदर, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इक्टो पैरासाइट। तो पैरासाइट भी टू टाइप्स का, इक्टो पैरासाइट और इंडो पैरासाइट। अब यहाँ पे जब बात करते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन की, तो आप यहाँ पे पैरासिटिक में एक एग्जाम्पल याद रखना प्लांट में कस्कुटा, ये भी याद रख लेना, कई बार पूछा जाता है कैस्क्यूटा। तो जो कैस्कुटा होता है ये भी क्या होता है, पैरासिटिक न्यूट्रिशन करता है, लेकिन ये एग्जाम्पल किसका है, प्लांट का। अब यहाँ पे देखिए होलोजोइक न्यूट्रिशन, होलोजोइक न्यूट्रिशन में क्या होता है, organism break down food inside their body. जैसे कि हम लोग, हम लोगों में क्या होता है, एक खूब प्यारा सा क्या होता है, एलिमेंट्री कैनाल, ताकि हम अपने भोजन को जब इंगल्फ करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट एंजाइम के थ्रू क्या करते हैं, उसको उसका डाइजेशन करते हैं। यानी जो होलोजोइक न्यूट्रिशन होता है इसमें ऑर्गेनिज्म क्या करता है, फूड को अपने बॉडी के अंदर ब्रेक डाउन करता है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल क्या क्या हो जाएगा, ह्यूमन बींग्स, और यहाँ पे जैसे डॉग, कैट, लॉयन, डियर, ये सब के सब क्या हो जाएंगे, होलोजोइक न्यूट्रिशन। और होलोजोइक में ही याद रखना amoeba plus paramecium, amoeba paramecium में क्या होता है, होलोजोइक न्यूट्रिशन। और यहाँ पे जब हम फर्दर डिवीजन करते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन का, तो आपको यहाँ पे क्या क्या मिलता है, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, ओमनीवोर्स। यानी हर्बीवोर्स जो कि हर्ब यानी कि प्लांट वगैरह पे निर्भर करते हैं, कार्निवोर्स जो कि मांस वगैरह पे निर्भर करते हैं, ओमनीवोर्स जो कि मतलब सब कुछ सब पे निर्भर करते हैं, जैसे कि मनुष्य यानी मानव। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो गया हमारा होलोजोइक का डिवीजन। तो इस तरह से इसका आप डिवीजन कर लेना और एग्जाम्पल जितना हमने बताया है उसको नोट कर लेना, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या था हमारा, which of the following organism is an example for holozoic nutrition. तो होलोजोइक न्यूट्रिशन में क्या आ गया हमारा, अमीबा, अमीबा प्लस पैरामीशियम और जितने भी एनिमल्स हैं प्लस ह्यूमन बींग्स, ये सब के सब क्या होते हैं, होलोजोइक न्यूट्रिशन। अगर हम बात करें बैक्टीरिया की, तो बैक्टीरिया क्या हो गया, अभी हमने आपको बताया यहाँ पे जैसे ब्लू ग्रीन एल्गी बैक्टीरिया, ये सब के सब क्या होते हैं, ऑटोट्रोफिक। और नहीं, बैक्टीरिया जो होते हैं यहाँ पे जैसे मतलब हमने आपको बताया जो सल्फर बैक्टीरिया हैं और हाइड्रोजन बैक्टीरिया, ये होते हैं कीमो ऑटोट्रोफ। जो पर्पल सल्फर बैक्टीरिया हैं और ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, ये होते हैं फोटो ऑटोट्रोफ। हैं तो ऑटोट्रोफ ही, लेकिन इनका भी फर्दर डिवीजन करके अगर आपसे पूछता है तो आप इस तरह से इसको बता सकते हैं। फंजाई क्या हो जाएगा हमारा, सेप्रोफिटिक न्यूट्रिशन। तो इस तरह से I hope आपको ये एक्सप्लेनेशन, हमें पता है ये थोड़ा लंबा हो गया, पर आपको इसी तरह से करना होगा ताकि आप इस, इस कॉन्सेप्ट पे बेस जितने भी क्वेश्चन बने सबको कर ले जाएं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, during aerobic respiration the electron transport takes place in which cell organelle. यानी यहाँ पे बात कर रहे हैं एरोबिक रेस्पिरेशन। फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात आप जो है कमेंट करके बताना कि इतना लंबा एक्सप्लेनेशन सही है या फिर आपको इस तरह से जैसे ड्यूरिंग एरोबिक रेस्पिरेशन इस तरह से हमने क्वेश्चन को पढ़ा, फिर आपको बताया कि जो एरोबिक रेस्पिरेशन होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, इस तरह से बताएं और फिर आगे बढ़ गए। इस तरह से करना आपको पसंद है या फिर डिटेल एक्सप्लेनेशन जिस तरह से अभी हमने पहले क्वेश्चन को डिस्कस कराया, तो आप ये जो है कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि ये हमारा फर्स्ट लेक्चर है PYQs का, तो उसी बेस पे हम आगे भी कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए जब हम बात करते हैं रेस्पिरेशन की, तो रेस्पिरेशन क्या होता है, ये टू टाइप्स का होता है। एक होता है हमारा एरोबिक रेस्पिरेशन, एरोबिक यानी जो कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है, और एक होता है एन एरोबिक, यानी जो कि ऑक्सीजन के एब्सेंस में, यानी एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। और जो एरोबिक होता है ये प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। तो जब हम बात करते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन की तो इसके डिफरेंट डिफरेंट स्टेप होते हैं, जहां पे सबसे पहले हम पढ़ते हैं ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोलिसिस और यहाँ पे लिंक रिएक्शन, टीसीए साइकिल जिसको हम बोलते हैं क्रेब्स साइकिल। उसके बाद आता है हमारा ईटीएस, ईटीएस जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जो कि आपको यहाँ पे पूछा गया है electron transport system takes place in which cell organelles. यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ही ऊपर ऊपर से पूछे गए हैं, फिर भी हम आपको मतलब इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। बाई चांस अगर ये थोड़ा अंदर भी घुस के पूछते हैं तो भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए अब ये जो एरोबिक रेस्पिरेशन होता है इसके कितने स्टेप हो गए यहाँ पे, glycolysis, link reaction, Krebs cycle, ETS. तो इन सबका आपसे जो है लोकेशन पूछा जाता है कि ये कहाँ पे होते हैं। तो देखिए जो ग्लाइकोलिसिस होता है इसको आप इस तरह से लिख लेना, जो ग्लाइकोलिसिस होता है ये टेक्स प्लेस करता है साइटोप्लाज्म में, यानी साइटोप्लाज्म में जो ग्लाइकोलिसिस है वो कहाँ पे होता है, साइटोप्लाज्म में। अब ये लिंक रिएक्शन और जो क्रेब्स साइकिल है ये दोनों कहाँ पे होते हैं, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में, माइटो सॉरी माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। तो आप लिख लेना माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। और जब हम बात करते हैं ईटीएस की तो ईटीएस कहाँ पे होता है, अकर इन क्रिस्टी, चाहे आप बोलिए क्रिस्टी या फिर क्रिस्टी ही क्या होता है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन। तो आपसे चाहे वहां पे क्रिस्टी दे या फिर इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, तो आप दोनों में से कोई सा भी लगा सकते हैं, क्योंकि क्रिस्टी ही क्या होता है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल की फोल्डिंग होती है, जो कि इस तरह से फोल्डिंग होती है, यही हमारी क्या होती है, क्रिस्टी होती है। तो चाहे यहाँ पे क्रिस्टी बोले या फिर इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन बोले, आप जो है दोनों में से कुछ भी लगा सकते हैं। तो याद रखना ग्लाइकोलिसिस कहाँ पे होता है, साइटोप्लाज्म में। लिंक रिएक्शन, लिंक रिएक्शन को ही हम क्या बोलते हैं, formation of acetyl coenzyme A. और यहाँ पे जो क्रेब्स साइकिल है इसको क्या बोलते हैं, टीसीए साइकिल। तो ये दोनों कहाँ पे होते हैं, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में। और ईटीएस की बात करें यानी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, तो ये कहाँ पे होता है, क्रिस्टी पे या फिर हम बोल सकते हैं इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे। तो इनका लोकेशन याद रखना, क्योंकि कभी आपसे ग्लाइकोलिसिस का लोकेशन पूछेगा तो कभी क्रेब्स साइकिल का, तो आप जो है इसमें गड़बड़ नहीं करेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पे देखिए कंफ्यूज भी नहीं किया कि मतलब इनर माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स है कि मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया क्या है क्या नहीं है, ऐसा कुछ भी कंफ्यूज नहीं किया है। डायरेक्टली दिया है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम किस सेल ऑर्गेनेलीज में टेक्स प्लेस करता है, तो क्या हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया। हिंदी में भी आप इसको पढ़ सकते हैं जिसको अगर इंग्लिश में थोड़ा दिक्कत हो तो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, the ability of a normal human body to maintain a constant internal environment is known as.
यानी जो एक सामान्य मानव शरीर की निरंतर आंतरिक वातावरण बनाए रखने की क्षमता, ये तो डायरेक्टली डेफिनेशन पूछा गया है। तो याद रखना ये जितने भी क्वेश्चन हैं आपको सारे के सारे इलेवन ट्वेल्थ से ही मिलेंगे। हमने आपको क्या बताया, केमिस्ट्री को आपको नाइन टेंथ से और कुछ चैप्टर जो कि इलेवन ट्वेल्थ से करने हैं, लेकिन आप बायोलॉजी के लिए क्या करना, नाइन टेंथ प्लस इलेवन ट्वेल्थ सारा आपको पढ़ना होगा यहाँ पे, क्योंकि फोर्टी क्वेश्चन है तो आप यहाँ पे रिस्क नहीं ले सकते, केवल नाइन टेंथ नहीं, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ सब कुछ पढ़ना। यहाँ तक कि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि क्लास एट से पूछे गए हैं, तो वो सब आपको करने होंगे यहाँ पे। तो देखिए the ability of a normal human body, जो ह्यूमन बॉडी होती है वो अपने इंटरनल इन्वायरमेंट को क्या करते हैं, उनमें एबिलिटी होती है उसको कांस्टेंट रखने की। यहाँ पे कांस्टेंट एबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, जैसे जो ह्यूमन बॉडी है वो अपने टेम्परेचर को कांस्टेंट रख पाते हैं, तो इस एबिलिटी को हम क्या बोलते हैं, ability of a normal human body to maintain a constant internal environment, तो इसको हम क्या बोलते हैं, होमियोस्टेसिस। जब आप क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर पढ़ेंगे इकोलॉजी, तो इकोलॉजी में एक यूनिट है जिसको हम बोलते हैं ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, तो वहां पे आपको ये कॉन्सेप्ट मिलेगा होमियोस्टेसिस का। तो होमियोस्टेसिस के साथ में यहाँ पे देखिए ये क्या है, हीमोस्टेसिस। क्या है, हीमोस्टेसिस। तो हीमोस्टेसिस क्या है, प्रोसेस टू प्रिवेंट और stop bleeding, process to prevent और स्टॉप ब्लीडिंग, यानी ब्लीडिंग को रोकने का, प्रिवेंट करने का जो प्रोसेस है उसको हम बोलते हैं हीमोस्टेसिस। और बात करें पेरिस्टेलसिस, यानी जो पेरिस्टेलसिस है ये एक प्रकार की मूवमेंट होती है जो कि हमारे ओसोफेगस में पाया जाता है। यानी जब हम बात करते हैं आहार नाल की, तो जो हमारा ओसोफेगस होता है, जब हम फूड को इंगल्फ करते हैं तो यहाँ पे पेरिस्टेलसिस मूवमेंट पाया जाता है। पेरिस्टेलसिस मूवमेंट क्या होता है, कुछ इस तरह से मूवमेंट होता है, यानी जैसे जैसे भोजन हमारे शरीर में आगे बढ़ता जाता है इस तरह की गति होती है। जैसे यहाँ पे भोजन आया, जब वो आगे बढ़ा तो ये यहाँ पे इस तरह से हो जाएगा, फिर जब भोजन यहाँ आया ये इस तरह से फूल गया, फिर आगे बढ़ा, फिर ये सीधा हो गया। मतलब हम बोल सकते हैं ये पेरिस्टालसिस क्या है, एक प्रकार की गति है, मूवमेंट है जो कि हमारे ओसोफेगस में पाई जाती है। तो याद रखना पेरिस्टालसिस क्या है, मूवमेंट। अब यहाँ पे बात करते हैं हिमेटमेसिस। हिमेटमेसिस क्या होता है, ये होता है ब्लड वोमिटिंग। ब्लड वोमिटिंग, तो ऐसे छोटे छोटे टर्म को याद रख लेना। अगर आपको ये टर्म दिखते हैं तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको देखिए अभी आपसे क्या पूछा गया, होमियोस्टेसिस। नेक्स्ट आपको किसी भी सेट में क्या पूछ लिया जाएगा, हीमोस्टेसिस। तो याद रखना ये देखिए टर्म सारे देखने में सेम सेम लग रहे हैं, लेकिन इनमें थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है। तो आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना है, आप इन तीनों टर्म को लिखिए और होमियोस्टेसिस में क्या लिखेंगे, ability of normal human body to maintain a constant internal environment. ये हो गया हमारा होमियोस्टेसिस। और हीमोस्टेसिस क्या है, हीमोस्टेसिस यानी प्रोसेस टू प्रिवेंट और स्टॉप ब्लीडिंग, यानी ब्लीडिंग को स्टॉप करने की या फिर प्रिवेंट करने की जो प्रोसेस होती है उसको हम बोलते हैं हीमोस्टेसिस।
और पेरिस्टाल्टिस एक, एक प्रकार का मूवमेंट होता है। और हिमेटमेसिस क्या होता है, ब्लड वॉमिटिंग। तो इस तरह से आप लिख लीजिए, उसको बार बार रिवाइज करिए क्योंकि कॉन्सेप्ट आपके बार बार रिपीट होते हैं। ये तो आपको मतलब जब हम 10 सेट सॉल्व करवाएंगे तो आपको पता चल ही जाएगा कि किस तरह से यहाँ पे रिपीटेशन हुआ है क्वेश्चन का। अब देखिए ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है, क्वेश्चन नहीं रिपीट हुआ है, कॉन्सेप्ट रिपीट हुआ है। तो देखिए which of the following blood vessels supply the blood to the heart muscles. तो यहाँ पे जितने भी ये आर्टरीज दी हुई हैं, जैसे कि coronary arteries, pulmonary arteries, carotid arteries, तो ये अभी हम आपको बताने वाले हैं कि इन सब में क्या डिफरेंस है, कौन सा आर्टरी क्या करता है। तो चलिए इसके लिए हम जो है आपको अब यहाँ पे बताते हैं। तो जब हम बात करते हैं यहाँ पे क्लोज ब्लड सर्कुलेशन की, क्लोज ब्लड सर्कुलेशन की, तो जब हम क्लोज ब्लड सर्कुलेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे थ्री टाइप्स के ब्लड वेसल्स होते हैं। एक होता है हमारा आर्टरी, एक होता है वेन और एक होता है कैपिलरी। तो अभी हमको वेन कैपिलरी से कोई मतलब है नहीं, आर्टरी के बारे में हमको ध्यान से देखना है। तो देखिए जो कैपिलरी होता है इसके थ्रू क्या होता है, गैसेस का एक्सचेंज होता है। जो वेन्स होता है, वेन में क्या होता है, वेन कैरी करता है इम्प्योर ब्लड को। तो जो इम्प्योर ब्लड यानी यहाँ पे देखिए आर्टरी, आर्टरी क्या करती है, artery always carry pure blood. अगर हम जब बात करते हैं प्योर ब्लड की तो प्योर ब्लड क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी जिसमें ऑक्सीजन है। और जब हम बात करते हैं इम्प्योर ब्लड की, यानी जो कि डीऑक्सीजनेटेड है। तो ये आप टर्म याद रखना, प्योर ब्लड यानी कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड, इम्प्योर ब्लड यानी कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो जो आर्टरी है, आर्टरी क्या करती है, ऑलवेज कैरी प्योर ब्लड यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो याद रखना जितने भी आर्टरी हैं सबके सब प्योर ब्लड कैरी करती हैं, लेकिन एक ऐसी आर्टरी है जो कि इम्प्योर ब्लड कैरी करती है और वो है हमारी पल्मोनरी आर्टरी। तो याद रखना जो आर्टरी होता है, ए, ए फॉर क्या होता है, अवे, अवे फ्रॉम हार्ट, यानी जो आर्टरी होती है वो हमारे हार्ट से ब्लड को लेके कहाँ जाती है, डिफरेंट डिफरेंट बॉडी आर्गन में। तो याद रखना जो आर्टरी होती है वो हमारे हार्ट से अवे, यानी ब्लड को हमारे हार्ट से away different different body organ में लेके जाती है। ये कॉन्सेप्ट आप याद रखना। तो जब आर्टरी जो है हमारे हार्ट से अवे ब्लड को लेके जाती है तो वेन क्या करेगी, वेन जो है हमारे डिफरेंट डिफरेंट बॉडी ऑर्गन से हार्ट में लेके आएगी ब्लड को। तो ये दोनों इसमें जो है बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, तो आप ये छोटी सी ट्रिक से याद रखना, ए, ए फॉर आर्टरी और ए फॉर अवे, यानी हमारे हार्ट से दूर, हमारे हृदय से दूर जो ब्लड को लेके जाएगा, हमारे हृदय से दूर कहाँ लेके जाएगा, हमारे डिफरेंट डिफरेंट बॉडी ऑर्गन में। तो ये क्या हो गई, आर्टरी। और जो वेन होता है ये डिफरेंट डिफरेंट बॉडी ऑर्गन से हमारे हार्ट में ब्लड को लेके आता है। तो अब यहाँ पे देखिए हमने आपको बताया जितने भी आर्टरी होते हैं वो प्योर ब्लड कैरी करते हैं, जबकि पल्मोनरी आर्टरी क्या करती है, ये इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है। जो पल्मोनरी आर्टरी है ये इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है। तो जब ये इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है तो ब्लड को कहाँ से कहाँ ले जाती है ये आपको देखना है। तो सबसे पहले मान लीजिए ये ये जो है हम कुछ इस तरह से, ये हमारा क्या हो गया, हार्ट, ये हो गया हमारा हार्ट। तो आप देखेंगे जो हमारा हार्ट है वो जो है फोर चैम्बर में डिवाइड होता है, ये सब आपको पता ही होगा। तो ये हो गया हमारा राइट एट्रियम, ये हो गया लेफ्ट एट्रियम, और ये हो गया राइट वेंट्रिकल, ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल। तो सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाए सबसे पहले ब्लड कहाँ पे आता है, तो याद रखना हमारे लोअर बॉडी पार्ट से यहाँ पे इंफीरियर वेना कावा के थ्रू हमारा बॉडी पार्ट आ, मतलब ब्लड, और सुपीरियर वेना कावा के थ्रू जो हमारे अपर बॉडी ऑर्गन से ब्लड है वो कहाँ पे आता है सबसे पहले, राइट एट्रियम में। सबसे पहले ब्लड कहाँ पे आता है, राइट एट्रियम में। सुपीरियर वेना कावा के थ्रू हमारे अपर बॉडी पार्ट से, इंफीरियर वेना कावा के थ्रू हमारे इंफीरियर बॉडी पार्ट से, यानी सुपीरियर मतलब अपर पार्ट से और इंफीरियर यानी लोअर पार्ट से। तो सबसे पहले ब्लड कहाँ पे आया, राइट एट्रियम में, और राइट एट्रियम से कहाँ गया ये, राइट वेंट्रिकल में। अब राइट वेंट्रिकल से यहाँ से क्या एराइज होती है, पल्मोनरी आर्टरी। और ये जो पल्मोनरी आर्टरी होती है तो हमने आपको क्या बताया, वेन, यानी यहाँ पे हम वेन की बात करें, superior vena cava, inferior vena cava, यानी ये क्या है, वेन है, यानी ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आ रही है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सबसे पहले राइट एट्रियम में आया, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में गया, और अभी तो ये शुद्ध नहीं हुआ, अभी ये डीऑक्सीजनेटेड है यानी कि इम्प्योर है। तो जब ये इम्प्योर है तो ये कहाँ पे जाएगा, हमारे लंग्स के पास। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि रक्त मतलब जो हमारा ब्लड होता है उसका प्योरिफिकेशन कहाँ पे होता है, यानी वो डीऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड में कहाँ चेंज होता है, क्या ये हमारा हार्ट करता है, तो नहीं, ये हमारा लंग्स करता है। और ये जो इम्प्योर ब्लड है इसको लंग्स के पास पहुंचाने के लिए जो हमारे पास आर्टरी होती है उसी को हम बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी। तो यहाँ से आप क्या याद रखेंगे, जो पल्मोनरी आर्टरी है ये कैरी करती है इम्प्योर ब्लड, और ये इम्प्योर ब्लड को कहाँ ले जाती है, into lungs from right ventricle, यानी राइट वेंट्रिकल से ये हमारे लंग्स के पास जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाती है। और क्या बोलती है, भैया लंग्स जो हमारे पास ये इम्प्योर ब्लड है इसको कृपया करके शुद्ध कर दो, यानी इसको प्योरीफाई कर दो। उसके बाद जो है जब लंग्स उसको प्योरीफाई कर देता है यानी ऑक्सीजनेटेड कर देता है, फिर हमारा जो यहाँ पे ब्लड है वो आता है लेफ्ट आर्टिकल में, सॉरी लेफ्ट एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम से आता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। तो इस तरह से इसको आप याद रखना। तो यहाँ पे बचता है हमारा कैरोटिड आर्टरी और कोरोनरी आर्टरी, ये दोनों क्या होते हैं। तो आपको पल्मोनरी आर्टरी आई होप समझ में आया होगा पल्मोनरी आर्टरी क्या है। तो जो पल्मोनरी आर्टरी होता है ये जो है पल्मोनरी आर्टरी क्या करता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारे राइट वेंट्रिकल से कहाँ पे लेके जाता है, लंग्स के पास लेके जाता है। तो आपसे अगर डेफिनेशन में आता है कि कौन सी आर्टरी जो है राइट वेंट्रिकल से लंग्स के पास लेके जाती है, तो वो है हमारी पल्मोनरी आर्टरी। लेकिन अब बात आती है कोरोनरी आर्टरी क्या है और कैरोटिड आर्टरी क्या है। तो कैरोटिड आर्टरी देखिए यहाँ पे कैरोटिड आर्टरी क्या है, तो हमने आपको क्या बताया, पल्मोनरी आर्टरी के अलावा सारे के सारे क्या करते हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को सप्लाई करते हैं। तो जो यहाँ पे कैरोटिड आर्टरी है, कोरोनरी आर्टरी है, दोनों को दोनों क्या करेंगे, यहाँ पे ऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी प्योर ब्लड को क्या करेंगे, सप्लाई करेंगे। लेकिन कोरोनरी आर्टरी कहाँ लेके जाएगी और कैरोटिड आर्टरी कहाँ लेके जाएगी, ये आपको ध्यान देना है। तो कैरोटिड आर्टरी जो है ये सप्लाई करती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को to the brain, head and neck region of body. तो ब्रेन के पास और नेक के पास और हेड के पास कौन लेके जाता है, कैरोटिड आर्टरी। कौन लेके जाता है, कैरोटिड आर्टरी। लेकिन जो कोरोनरी आर्टरी है ये क्या करती है, coronary artery carry oxygenated blood. हमने आपको क्या बताया, पल्मोनरी आर्टरी के अलावा जितने भी आर्टरी हैं सब ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेंगे। Carry oxygenated blood to the muscles of heart. कहाँ लेके जाती है, मसल्स ऑफ हार्ट, यानी हार्ट के मसल्स के पास में लेके कौन जाता है, कोरोनरी आर्टरी, कोरोनरी आर्टरी। तो आप इसको याद रखना, जो पल्मोनरी आर्टरी है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है और राइट वेंट्रिकल से लंग्स के पास लेके जाती है ताकि वो वहां पे प्योरीफाई हो सके, डीऑक्सीजनेटेड से ऑक्सीजनेटेड में चेंज हो सके। जो कैरोटिड आर्टरी है ये ब्लड, ये जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ब्रेन के पास, नेक के पास और हेड के पास लेके जाती है। लेकिन जो कोरोनरी आर्टरी है ये कहाँ पे लेके जाती है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारे हार्ट मसल्स के पास लेके जाती है। तो आपको यहाँ पे क्या-क्या नोट करना है, आपको नोट करना है पल्मोनरी आर्टरी जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है और लंग्स के पास लेके जाती है। जो कोरोनरी आर्टरी है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है और हमारे हार्ट मसल्स के पास लेके जाती है। जो कैरोटिड आर्टरी है ये भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है और हमारे ब्रेन के पास, नेक के पास, हेड के पास लेके जाती है। तो ये आपको एक सेट में और पूछा गया है कि जो मतलब हमारा जो ब्लड वेसल्स है वो मतलब हमारे ब्लड को ब्रेन के पास लेके कौन जाता है, तो वहां पे आप क्या बताएंगे, कैरोटिड आर्टरी। तो आने वाले नेक्स्ट मतलब लेक्चर में हम आपको वो भी यहाँ पे करवाएंगे कि किस तरह से कॉन्सेप्ट रिपीट हुआ है, इसलिए हम इतना फोर्स करके इसको बता रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके और आप अगर ये दोबारा रिपीट होता है तो आप यहाँ पे इजीली उसको आंसर कर सकें। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
Which of the following process help the green plant to remove excess water from them. यानी यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, which of the following process help the green plant to remove excess water from them. निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया हरे पौधों को उनसे अतिरिक्त पानी निकालने में मदद करती है? तो यहाँ पे फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, एस्टिवेशन ये सब कुछ भी नहीं होगा। यहाँ से सिंपल सा गटेशन, अगर यहाँ पे गटेशन के साथ साथ ट्रांसपिरेशन होता तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं, यानी गटेशन और ट्रांसपिरेशन जिसको हम बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन, तो आप पक्का कंफ्यूज हो जाते हैं। तो देखिए अब हम यहाँ पे बात करते हैं गटेशन और ट्रांसपिरेशन में अंतर क्या है। जो गटेशन होता है ये जो है तब टेक्स प्लेस करता है, यानी तब होता है ये प्रोसेस जब हमारा स्टोमेटा क्या होता है, क्लोज होता है। यानी गटेशन कब होता है, जब स्टोमेटा क्लोज होता है। और स्टोमेटा क्लोज कब होता है, अर्ली मॉर्निंग या फिर नाइट के समय में। तो गटेशन कब टेक्स प्लेस करता है, अर्ली मॉर्निंग या फिर नाइट। और जो ट्रांसपिरेशन होता है वो डे टाइम में होता है, यानी दिन के समय में जब हमारा स्टोमेटा क्या होता है, ओपन होता है। तो आप गटेशन और ट्रांसपिरेशन में याद रखना, गटेशन जो है रात के समय या फिर अर्ली मॉर्निंग में होता है, जो ट्रांसपिरेशन है वो दिन के समय में होता है। और ट्रांसपिरेशन जो है वो कब होता है, जब हमारा स्टोमेटा ओपन होता है। गटेशन कब होता है, जब हमारा स्टोमेटा क्या होता है, क्लोज होता है। तो इसको जो है आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following vertebrates are essentially uricotelic. क्या है, यूरिकोटेलिक। तो जब हम ब-, पढ़ते हैं यहाँ पे एक्सक्रीशन इन एनिमल्स, तो यहाँ पे एक्सक्रीटरी सिस्टम में सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट आता है यूरिकोटेलिक, यूरियोटेलिक एंड अमोनोटेलिक। तो चलिए यहाँ पे हम आपको बताते हैं, यहाँ से फिर जितने भी क्वेश्चन बनेंगे आप इजीली उसको कर पाएंगे। तो याद रखना जब हम एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करते हैं तो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, अलग-अलग एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट बनता है, यानी वेस्ट प्रोडक्ट जिसको हम बोलते हैं वो बनता है। तो कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जहां पे उनका वेस्ट मटेरियल क्या होता है, अमोनिया। क्या होता है, अमोनिया। और जिनका वेस्ट प्रोडक्ट अमोनिया होता है उनको हम क्या बोलते हैं, अमोनोटेलिक। क्या बोलते हैं, अमोनोटेलिक। यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनका वेस्ट मटेरियल क्या होता है, अमोनिया, उनको हम बोलते हैं अमोनोटेलिक। और ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनका वेस्ट प्रोडक्ट क्या होता है, यूरिया। क्या होता है, यूरिया, उनको हम क्या बोलते हैं, यूरियोटेलिक। और ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनका वेस्ट मटेरियल क्या होता है, यूरिक एसिड। क्या होता है, यूरिक एसिड, उनको हम क्या बोलते हैं, यूरिकोटेलिक। तो याद रखना अमोनोटेलिक, यूरियोटेलिक, यूरिकोटेलिक, यूरियोटेलिक, यूरिकोटेलिक। तो यहाँ पे आपको सिंपली कुछ नहीं याद रखना, हमने आपको बता ही दिया, जिनका वेस्ट मटेरियल अमोनिया होगा अमोनोटेलिक, जिनका वेस्ट मटेरियल यूरिक एसिड होगा वो यूरिकोटेलिक, जिनका वेस्ट मटेरियल यूरिया होगा वो यूरियोटेलिक। लेकिन यहाँ पे आपसे पूछा क्या जाएगा, एग्जाम्पल। तो याद रखना अमोनोटेलिक, जो अमोनिया होता है ये बहुत ही पॉइजनस होता है। तो अमोनिया को हमारे बॉडी से रिमूव करने के लिए हमको बहुत ज़्यादा अमाउंट में वाटर चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है। तो अमोनिया जो है वो किस में बनेगा? ऐसे मतलब अगर हम लोगों में अमोनिया बनने लगेगा तो हम तो मर जाएंगे। तो अमोनिया हम में नहीं बनता। अमोनिया किन में बनना चाहिए? जो कि पानी में रहते हैं, क्योंकि वो पानी में रहेंगे तो उनको प्रॉपर मात्रा में पानी मिलेगा और फिर उनको मतलब कोई दिक्कत नहीं होगा इससे, क्योंकि अमोनिया क्या होता है? पॉइजनस। तो इसको रिमूव करने के लिए बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। तो याद रखना जो अमोनोटेलिक ऑर्गेनिज्म होते हैं वो कौन होते हैं? एक्वाटिक आर्थ्रोपोड, यानी ऐसे आर्थ्रोपोड जो कि क्या होते हैं? एक्वाटिक, जो कि पानी में रहते हैं। और यहाँ पे क्या होते हैं? मोस्टली बोनी फिशेस। इसको याद रखना, आपसे ये पूछा जाएगा, एक्वाटिक लगा रहेगा आप तो समझ ही जाएंगे एक्वाटिक है यानी अमोनिया होगा। तो चाहे वो एक्वेटिक आर्थ्रोपोड हो या फिर एक्वेटिक एम्फीबिया हो। एक्वेटिक एम्फीबिया हम किसको बोलते हैं? एम्फीबिया का लार्वा, जिसको हम बोलते हैं टैडपोल। तो टैडपोल क्या होता है? अमोनोटेलिक। लेकिन जब बात करते हैं टेरेस्ट्रियल एम्फीबिया की, तो टेरेस्ट्रियल एम्फीबिया जो होता है वो यूरियोटेलिक होता है, वो अमोनोटेलिक नहीं होता। तो याद रखना एक्वेटिक एम्फीबिया क्या होता है? अमोनोटेलिक। लेकिन टेरेस्ट्रियल एम्फीबिया क्या होता है? यूरियोटेलिक। तो इन दोनों में कंफ्यूज मत होना। तो आपको अमोनोटेलिक में aquatic arthropod, aquatic amphibia, aquatic means क्या होता है? जलीय, यानी जो जल में रहते हैं। तो ये दोनों तो याद हो गया होगा। और यहाँ पे एक एग्जाम्पल क्या याद रखोगे? मोस्टली बोनी फिशेस, यानी सारे के सारे बोनी फिशेस नहीं, ज्यादा से ज्यादा बोनी फिशेस क्या होती हैं? अमोनोटेलिक होती हैं। तो इसको आप जो है याद रखना। नेक्स्ट क्या है? यूरियोटेलिक, यानी जिनमें जो है वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में क्या बनेगा? यूरिया बनेगा। तो इनको हम क्या बोलेंगे? यूरियोटेलिक। और इनमें कौन कौन से आते हैं? कार्टिलेजिनस फिशेस, कार्टिलेजिनस फिशेस। और यहाँ पे टेरेस्ट्रियल एम्फीबिया, जो कि अभी हमने आपको बताया टेरेस्ट्रियल एम्फीबिया, आप इसी तरह से इसको लिख लेना। और यहाँ पे कौन आते हैं? मैमेलिया, यानी हम लोग, हम लोगों में वेस्ट प्रोडक्ट क्या बनता है? यूरिया, यूरिक एसिड, सॉरी हाँ यूरिया। तो यहाँ हम लोग क्या हो गए? यूरियोटेलिक। अब जब बात करते हैं यूरिकोटेलिक, तो यूरिकोटेलिक में कौन कौन आते हैं? टेरेस्ट्रियल इंसेक्ट, टेरेस्ट्रियल इंसेक्ट यानी जितने भी टेरेस्ट्रियल इंसेक्ट होते हैं वो क्या होते हैं? यूरिकोटेलिक। और याद रखना रेप्टाइल्स और, और यहाँ पे बर्ड, यानी जितने भी पक्षी होते हैं और रेप्टाइल्स यानी कि छिपकली, स्नेक, क्रोकोडाइल, ये सब, ये सब के सब क्या होते हैं? यूरिकोटेलिक। आप देखे होंगे बर्ड जब कभी आपके ऊपर भी ऐसा हुआ होगा आपके साथ, तो वो कैसा होता है? वो एक चिपचिपा सा पदार्थ होता है, यानी वो बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं होता है। तो बर्ड वगैरह क्या होती है, इनमें बहुत कम मात्रा में पानी होता है। तो यहाँ पे इनमें क्या बनता है? यू, यूरिक एसिड, जो कि लेस हार्मफुल होता है, यानी यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। तो इस तरह से आप इसको याद भी रख सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे यही है कि कौन अमोनोटेलिक हैं, कौन यूरियोटेलिक हैं, कौन यूरिकोटेलिक हैं। तो यहाँ पे आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है?
Which of the following vertebrates are essentially uricotelic. तो यूरिकोटेलिक में क्या हो गया हमारा? एप्स यानी बर्ड, चाहे बर्ड बोले या एप्स। एम्फीबिया क्या हो गया? तो यहाँ पे देखिए टेरेस्ट्रियल ऐसा कुछ बोला नहीं है तो आप यूरियोटेलिक लगा देना। अगर एक्वेटिक बोलता है तो अमोनोटेलिक। फिशेस क्या हो गई हमारी? मछली जल की रानी है, मछली हमारी जल में रहती है तो अमोनोटेलिक। मैमल्स क्या हो गए? यूरियोटेलिक। अब देखिए next question, what is the normal range of GFR in an adult human beings, यानी ग्लोमेरुलर, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट क्या होता है। यहाँ पे जितने क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं सब एनसीईआरटी के लाइन से ही उठा उठा के पूछे गए हैं। तो देखिए what is the normal range of GFR, जब हम बात करते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट की तो ये होता क्या है? Rate of blood flow filtered by all nephrons of both kidney per unit time. जहां पर भी रेट आता है ना, रेट मतलब क्या होता है? पर यूनिट टाइम। तो पर यूनिट टाइम में नेफ्रॉन के थ्रू जो हमारी किडनी होती है, सॉरी जो हमारी किडनी होती है, तो जो नेफ्रॉन होता है, नेफ्रॉन के थ्रू यहाँ पे पर यूनिट टाइम में जितना भी ब्लड फ्लो को फिल्टर किया जाता है उसी को हम क्या बोलते हैं? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, यानी rate of blood flow filtered by all nephron of both kidney per unit time is termed as glomerular filtration rate. और ये जो ग्रो मतलब यहाँ पे जीएफआर रेट है, इसकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है वो होती है आपकी 125 एम एल पर मिनट, लेकिन यहाँ पे आपको 125 नहीं दिया है तो उसके आसपास में क्या हो जाएगा 92, ये नहीं है, ये गलती से टाइप हो गया है, 90 टू 120 मिलीग्राम पर एम एल। तो इसको जो है आप याद रख लेना। ये जो है क्वेश्चन को हमने टाइप किया हुआ है वो भी इसलिए ताकि आपको ये बोथ लैंग्वेज में मिल सके और ईजिली आपको ये विजिबल हो सके, क्योंकि वो मतलब अगर डायरेक्ट पीडीएफ से करवाते हैं तो वो विजिबल नहीं था। तो आप जो है कंफ्यूज मत होना कि ये प्रीवियस ईयर है भी या नहीं है, आप खुद जो है चेक कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट हमारा, which of the following cranial nerve is the largest in human beings. अब यहाँ पे ये आपसे पूछा गया है नर्वस सिस्टम से ये क्वेश्चन है, तो चलिए इसका भी एक बार छोटा सा क्लासिफिकेशन करते हैं। इसको जो है आप जो है नोट करते जाना, जितने भी कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं नोट करते जाना, या फिर आप बोलेंगे तो हम इसको नोट करके पूरा पीडीएफ के थ्रू या इमेज के थ्रू टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, आप वहां से डायरेक्टली जो है पढ़ सकते हैं। तो देखिए जब हम बात करते हैं नर्वस सिस्टम की, नर्वस सिस्टम की। तो जो नर्वस सिस्टम होता है ये जो है सबसे पहले टू पार्ट में डिवाइड होता है। एक होता है हमारा पी एन एस, एक होता है सी एन एस, यानी एक होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, एक होता है पेरीफेरल नर्वस सिस्टम। जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है यहाँ पे आता है हमारा ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड। तो अभी तो हमें इसकी बात करनी नहीं है, आप मतलब लिख लेना इसको, सी एन एस लिखना, फिर ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड, यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड, इसके बारे में हम डिटेल से जो है नर्वस सिस्टम में पढ़ते ही हैं, तो इसको लिखना। अब जो ये पी एन एस होता है यानी पेरीफेरल नर्वस सिस्टम होता है, ये फर्दर डिवाइड होता है टू पार्ट में। एक होता है हमारा ए एन एस, एक होता है हमारा S N S. A N S यानी ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, S N S यानी सोमैटिक नर्वस सिस्टम। जो ए एन एस है ये फर्दर डिवाइड होता है, एक होता है एस ए एन एस, एक होता है पी ए एन एस, यानी साइंस और पैंस इस तरह से कह सकते हैं, लेकिन वो S A N S, P A N S. जो यहाँ पे सेंस यानी सिंपैथेटिक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम होता है ये इमरजेंसी कंडीशन में काम करता है, और जो पी ए एन एस है ये आपका जो है यानी पैरा ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम जो है ये नॉर्मल कंडीशन में काम करता है। यानी अगर आपके पीछे कभी आपको कुत्ता दौड़ा लिया तो आपका कौन सा नर्वस सिस्टम काम करेगा, तो वहां पे आपका करेगा यहाँ पे सिंपैथेटिक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम यानी सेंस। और जब आप रिलैक्स मोड में जो है लेटे हुए हैं तो वहां पे आपका कौन सा नर्वस सिस्टम काम करेगा, पेंस यानी पैरासिम्पैथेटिक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम। अब यहाँ पे देखिए जो है हमारा सोमैटिक नर्वस सिस्टम, जो सोमैटिक नर्वस सिस्टम होता है ये फर्दर डिवाइड होता है, यानी ये टू पार्ट से मिलकर बना होता है। एक होता है हमारा क्रेनियल नर्व, एक होता है यहाँ पे स्पाइनल नर्व। तो आप याद रखना डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में यहाँ से डायरेक्टली पूछा गया है कि बताइए क्रेनियल नर्व की संख्या क्या है, यानी नंबर ऑफ क्रेनियल नर्व जो कि आपको एनवीएस टीजीटी साइंस में पूछा गया है। तो याद रखना क्रेनियल नर्व सॉरी जो क्रेनियल नर्व होता है वो ट्वेल्व पेयर होता है और जो स्पाइनल नर्व होता है वो थर्टी वन पेयर होता है। आप इसको जो है नोट कर लेना क्योंकि इस तरह से आपसे कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। क्या पता आपसे पूछ ले कि बताइए साइंस कब काम करता है, यानी सिंपैथेटिक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम कम कब कब काम करता है। तो आप याद रखना जब आपको कुत्ता दौड़ा लेता है तो आपसे ये नहीं पूछेंगे कि जब आपको कुत्ता दौड़ा लेता है, वहां से आपसे पूछा जाएगा कि मतलब होता क्या है, यानी जब आपको कुत्ता दौड़ाया तो क्या होता है, आपका हार्ट रेट बढ़ जाता है, यानी आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है, हार्ट बीट बढ़ जाती है आप मतलब, और यहाँ पे मतलब आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है भागने के लिए, इस तरह से आपको वहाँ पे मतलब स्टेटमेंट वाइज दे देंगे। तो ध्यान से सुनिए एक्सप्लेनेशन और इसको नोट भी करिए। क्रेनियल नर्व कितने हो गए, ट्वेल्व पेयर, स्पाइनल नर्व कितने हो गए, थर्टी वन पेयर। अब यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है वो क्या पूछा गया है, वो है कि which of the following cranial nerve is the largest in human being. तो 12 पेयर जो क्रेनियल नर्व होते हैं वो आपको याद करने होते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसका आपको टेलीग्राम पे इमेज भेज देंगे और इसका ट्रिक, तो वहाँ से आप इसको लर्न कर लीजिएगा। तो अभी चलिए कुछ इसके बारे में पॉइंट आप लिखिए। आपसे वैसे तो अभी यहाँ पे लार्जेस्ट पूछा गया है, तो जो लार्जेस्ट क्रेनियल नर्व होता है उसका नाम होता है ट्राइजेमिनल। क्या होता है? ट्राइजेमिनल, जो कि होता है हमारा लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट। तो लार्जेस्ट पूछा है तो लार्जेस्ट होता है हमारा ट्राइजेमिनल, जो कि फिफ्थ नंबर पे होता है। तो ये होता है हमारा लार्जेस्ट। आपको यहाँ पे नंबरिंग इसकी दे सकती है, यानी फिफ्थ या फिर ट्राइजेमिनल लिख के दे सकता है। वैसे तो ये कई बार इसी तरह से देते हैं, तो याद रखिए। तो चलिए नोट करिए, लिखिए यहाँ पे लार्जेस्ट क्रेनियल नर्व, तो वो होता है हमारा ट्राइजेमिनल, ट्राइजेमिनल, जिसकी नंबरिंग कितनी होती है, फाइव। उसके बाद यहाँ पे लिखिए लॉन्गेस्ट, ये तो हो गया लार्जेस्ट, लेकिन जब आपसे पूछे लॉन्गेस्ट क्रेनियल नर्व, तो लॉन्गेस्ट क्रेनियल नर्व क्या होता है, वेगस नर्व। जो वेगस नर्व होता है ये हमारा लॉन्गेस्ट क्रेनियल नर्व होता है और ये होता है हमारा टेंथ नंबर पे। उसके बाद आपसे पूछ सकते हैं स्मॉलेस्ट क्रेनियल नर्व। स्मॉलेस्ट की जब बात करेंगे तो यहाँ पे होता है एब्डुसेंस। क्या होता है? एब्डुसेंस। जो एब्डुसेंस होता है ये होता है हमारा सिक्स नंबर पे। और जब हम बात करते हैं शॉर्टेस्ट, यानी एक तो है स्मॉलेस्ट, एक है क्या, शॉर्टेस्ट। तो जब शॉर्टेस्ट क्रेनियल नर्व की बात करेंगे तो याद रखना ट्रॉक्लियर, ट्रॉक्लियर। और ट्रॉक्लियर कौन से नंबर पे होता है, ये होता है हमारा फोर्थ नंबर पे। तो इस तरह से याद रखना। और यहाँ पे आपसे कभी-कभी पूछ लेते हैं कि बताइए कौन सा क्रेनियल नर्व है जो कि मिक्स होता है, यानी यहाँ पे कुछ सेंसरी होते हैं, कुछ मोटर होते हैं, यानी कुछ सेंसरी नर्व, कुछ मोटर नर्व, कुछ मिक्स होते हैं, यानी सेंसरी प्लस मोटर दोनों होते हैं। तो इसका ट्रिक याद रखना, पसंद, पसंद यानी पसंद, पसंद। तो यहाँ पे प, प से क्या हो गया पाँच, स से क्या हो गया सात, रोमन अंक में ही इसको लिखा जाता है, याद रखना। नौ, नौ से क्या हो गया नौ यानी नाइन, दस से क्या हो गया दस। तो ये यानी यहाँ पे फिफ्थ नंबर का और सेवेंथ नंबर का, नाइन्थ नंबर का और टेंथ नंबर का, ये क्या होता है, ये होता है हमारा mix cranial nerve. Mix cranial nerve यानी सेंसरी प्लस मोटर। तो इसको याद रखना, क्या पता आपसे यही पूछ लिया जाए। तो इसको इस तरह से पसंद यानी पाँच सात नौ दस, ये होता है हमारा mix cranial nerve. Cranial nerve कितने होते हैं, ट्वेल्व पेयर। तो उस ट्वेल्व पेयर में से यानी उस ट्वेल्व में से पाँच सात नौ दस कैसे होते हैं, मिक्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, what is the function of Wernicke's area in human beings. Human beings में वर्निकीज एरिया का फंक्शन क्या होता है?
तो फिर से आपका ये नर्वस सिस्टम से ही क्वेश्चन पूछा गया है। अभी हमने आपको बताया जो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड से मिलकर बना होता है। तो ये क्वेश्चन है आपका ह्यूमन ब्रेन से। तो देखिए जो ह्यूमन ब्रेन होता है वो थ्री पार्ट में डिवाइड होता है। एक होता है हमारा फोर ब्रेन, एक होता है यहाँ पे हाइंड ब्रेन, सॉरी बीच में आएगा तो मिड ब्रेन, एक होता है फोर ब्रेन, एक होता है मिड ब्रेन, एक होता है हाइंड ब्रेन। क्या होता है हमारा? हाइंड ब्रेन। तो जो फोर ब्रेन होता है वो फर्दर डिवाइड होता है, एक होता है सेरिब्रम, एक होता है ऑलफैक्ट्री लोब, एक होता है डाइएनसेफेलॉन। अगर आप बोलेंगे इसका हम क्लासिफिकेशन भेज देंगे तो आप डायरेक्टली पढ़ लेना, क्योंकि अगर हम ऐसे बोल रहे हैं तो आप सुन तो सकते हैं लेकिन उतना शायद समझ में नहीं आ पा रहा होगा अगर कुछ लिखा हुआ है या फिर लिख के बताया जाए तो। इसके लिए प्लीज़ सॉरी, हमारे पास कोई भी ऐसा वो नहीं है कि हम लिख सकें, तो हम आपको जितना हो पा रहा है उतना डिटेल में एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। तो देखिए जो फोर ब्रेन होता है वो डिवाइड होता है किसमें किसमें? सेरिब्रम, ऑलफैक्ट्री लोब और डाइएनसेफेलॉन में। तो जो सेरिब्रम होता है, आपसे कभी कभी यही पूछ लिया जाता है कि सेरिब्रम किसका पार्ट है, तो सेरिब्रम, ब्रम, ब्र, ब्रम यानी बी आर यहाँ पे आ रहा और फोर ब्रेन, फोर र, तो याद रखना फोर ब्रेन या फिर यहाँ पे सेरिब्रम, तो सेरिब्रम किसका पार्ट हो गया? फोर ब्रेन का। और आपसे पूछा जाता है सेरिबेलम किसका पार्ट है, तो सेरिबेलम होता है हाइंड ब्रेन का पार्ट, जो कि बैलेंसिंग में मदद करता है। तो यहाँ पे देखिए जो सेरिबेलम होता है यहाँ पे फोर लोब होते हैं। क्या होते हैं? Four lobe. यहाँ पे हम आपको वर्निकीज एरिया को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जो सेरिब्रम होता है, सेरिब्रम, सेरिब्रम में होते हैं फोर लोब, फोर लोब। तो यहाँ पे एक होता है फ्रंटल लोब, एक होता है टेम्पोरल लोब, एक होता है पेराइटल लोब, एक होता है ऑसीपिटल लोब। क्या हो गया? F T P O, F T P O. तो ये हो गया फ्रंटल, टेम्पोरल, पेराइटल, ऑसीपिटल। तो जो फ्रंटल लोब होता है, जो फ्रंटल लोब होता है, इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है स्पीच प्रोडक्शन। और यहाँ पे जो एरिया होता है उसको हम बोलते हैं ब्रोकास एरिया। क्या बोलते हैं? Broca's area. तो अगर आपसे पूछा जाए ब्रोकास एरिया कहाँ पे होता है, तो याद रखना फ्रंटल लोब में ब्रोकास एरिया होता है, जो कि स्पीच प्रोडक्शन में हेल्प करता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में क्या है? वर्निकीज एरिया। वर्निकीज एरिया कहाँ पे होता है? टेम्पोरल लोब में होता है। कहाँ पे होता है? टेम्पोरल लोब में होता है। तो वर्निकीज एरिया कहाँ पे होता है? टेम्पोरल लोब में होता है। और इसका काम क्या होता है? अंडरस्टैंडिंग स्पीच, यानी हम कह सकते हैं स्पीच इंटरप्रिटेशन, यानी स्पीच को समझना। स्पीच को समझने का काम कौन करता है? टेम्पोरल लोब, यानी वर्निकीज एरिया से ये काम होता है। लेकिन स्पीच को प्रोड्यूस करने का काम, यानी हम बोल रहे हैं मतलब अभी मैं बोल रही हूँ तो मेरा जो है ब्रोकाज एरिया एक्टिव है यानी फ्रंटल लोब, लेकिन आप सुन रहे हैं तो आपका वर्निकीज एरिया एक्टिव है यानी टेम्पोरल लोब। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। अब आप सोचेंगे इतना डिटेल एक्सप्लेनेशन की क्या जरूरत है, आप डायरेक्ट बता दो फ्रंटल लोब में ब्रोकाज एरिया, टेम्पोरल लोब में वर्निकीज एरिया, इस तरह से ऐसे ऐसे होता है। लेकिन हम आपको ये समझाना चाहते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से कितना अंदर में जाके पूछा गया है। तो देखिए हमने पार्ट ऑफ ब्रेन देखा, पार्ट ऑफ ब्रेन में fore brain, mid brain, hind brain, fore brain में सेरिब्रम, ऑल्फैक्टरी लोब, डाइएनसेफेलॉन। अब यहाँ पे सेरिब्रम के अंदर में फोर लोब और उस लोब के अंदर में है आपका ब्रोकाज एरिया और वर्निकीज एरिया। तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया है। और इस बेस पे जो है, अब जैसे यहाँ पे आपको ब्रोकाज एरिया पूछ लिया गया या वर्निकीज, क्या पता नेक्स्ट टाइम यहाँ से कुछ भी पूछ लिया जा सकता है। तो आप जो है यानी आपको एक आइडिया लगेगा कि हमको पार्ट ऑफ ब्रेन को बहुत अच्छे से करना है, बहुत अच्छे से तैयार करना है। इस वजह से हम आपको यहाँ पे इतना डिटेल में एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। तो अगर आपको ऐसा नहीं पसंद आ रहा कोई बात नहीं, हम डायरेक्ट आंसर भी बता सकते हैं या फिर थोड़ा हल्का एक्सप्लेनेशन भी दे सकते हैं। आप जो है कमेंट करके बताना, अपना फीडबैक मत भूलना देना, तो फीडबैक जरूर देना, हम उस हिसाब से जो है यहाँ पे आपको इसको सॉल्व करवाएंगे। तो नेक्स्ट देखिए, the functional impairment of production of language और स्पीच इज नोन एज। ये आप साइकोलॉजी में भी पढ़ते होंगे कि मतलब जैसे पठन विकार या फिर भाषा विकार जो हम बोलते हैं, ये वही है। तो जब हम बात करते हैं functional impairment in production of language, तो ये होता है हमारा अफेजिया। क्या होता है? अफेजिया। और डिसलेक्सिया क्या होता है? जब हमको पढ़ने लिखने में कोई दिक्कत होता है तो वो होता है हमारा डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया को हम पठन संबंधी विकार और अफेजिया यानी भाषा संबंधी विकार, और यहाँ पे होता हमारा जो डिसग्राफिया वो होता हमारा लिखने से संबंधित विकार। तो इस तरह से ये होता है, तो ये आपको पता होगा अच्छे से। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे which of the following statement is false about certain phenomena in plant. यहाँ पे आपको प्लांट में कौन सा फिनोमेना है जो कि मतलब गलत है, आपको यहाँ पे गलत स्टेटमेंट ढूंढना है। तो देखिए क्या है यहाँ पे, photosynthesis adds oxygen to the atmosphere. जो फोटोसिंथेसिस है यानी फोटोसिंथेसिस के थ्रू क्या होता है, हमको ऑक्सीजन मिलता है, यानी जो जब फोटोसिंथेसिस होती है तो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन ऐड होता है, वहीं से तो हम ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। Upward movement of plant shoot is seen in negative geotropism. Upward growth of plant root is seen in positive geotropism. Respiration add CO two to atmosphere. तो देखिए यहाँ पे जो रेस्पिरेशन होता है, जब रेस्पिरेशन होता है तो यहाँ पे जो बाई प्रोडक्ट बनता है वो बनता है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये भी क्या करता है, यानी जब फोटोसिंथेसिस होता है तो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन ऐड होता है, जब रेस्पिरेशन होता है तो एटमॉस्फेयर में सी ओ टू ऐड होता है। तो ये दोनों तो सही हैं, लेकिन अब बात फंसती है यहाँ पे बी और सी में। तो देखिए हम यहाँ पे जब आप मतलब केमिकल कोऑर्डिनेशन इन प्लांट पढ़ेंगे तो वहां पे आपको ये कंसेप्ट दिखेगा, एक होता है निगेटिव जियोट्रॉपिज्म, एक होता है पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म, और एक होता है निगेटिव फोटोट्रोपिज्म, एक होता है पॉजिटिव फोटोट्रोपिज्म। तो देखिए पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म, जियो मीन्स क्या होता है, अर्थ, यानी अर्थ के तरफ। और अगर हम बोले निगेटिव जियोट्रॉपिज्म तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, यानी अर्थ के विपरीत। तो मान लीजिए ये हमारी अर्थ है, यहाँ पे आपको एक क्या दिख रहा है, एक प्लांट दिख रहा है, मान लीजिए ये हमारा एक प्लांट हो गया, क्योंकि हमको यहाँ पे प्लांट की ही बात करनी है। तो जो रूट है, रूट किधर है, क्या रूट ऊपर के साइड में है? तो नहीं। तो जो रूट है ये हमारा अर्थ के टुवर्ड है, यानी अर्थ के तरफ है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, जो जो रूट का मूवमेंट है, यानी जो रूट का डायरेक्शन है वो क्या है, पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म, यानी अर्थ के टुवर्ड है। तो हम हम कह सकते हैं कि जो प्लांट रूट होता है यहाँ पे हम क्या देखते हैं, पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म। लेकिन जो ये सूट है यानी जो स्टेम है वो अर्थ से ऊपर के साइड में है, अर्थ के विपरीत है। तो यहाँ पे हम इसको क्या बोलेंगे, निगेटिव जियोट्रॉपिज्म। लेकिन अगर हम बात करें फोटोट्रॉपिज्म की, तो जो सूट होता है यानी यहाँ से लाइट आ रही है तो हमारा सूट लाइट के डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे क्या हो गया, यानी अगर हम बात करें प्लांट सूट में क्या होता है, पॉजिटिव फोटोट्रॉपिज्म, और रूट में क्या होता है, निगेटिव फोटोट्रॉपिज्म। तो इसको जो है आप समझ लेना, आपको सिंपली क्या समझना है, अगर अर्थ के तरफ कोई चीज है, मतलब अगर आप हमारे तरफ आ रहे हो तो हम बोलेंगे पॉजिटिव, अगर आप हमसे दूर जा रहे हो तो हम बोलेंगे निगेटिव। तो पॉजिटिव निगेटिव का ये कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे फोटो, फोटो मीन्स क्या होता है, लाइट। तो हमने आपको बताया पॉजिटिव मीन्स क्या होता है, टुवर्ड, नेगेटिव मीन्स अवे, यानी कुछ कोई चीज से दूर जा रहे हो, विपरीत जा रहे हो तो वो निगेटिव हो गया, उसके तरफ जा रहे हो पॉजिटिव हो गया। तो अगर आप अर्थ के तरफ यानी जियोट्रॉपिज्म ग्राउंड के तरफ जा रहे हो तो पॉजिटिव, तो ग्राउंड के तरफ कौन जा रहा है, रूट, यानी रूट में क्या होगा, पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म। लेकिन सूट में क्या होगा, यहाँ पे निगेटिव जियोट्रॉपिज्म। तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, upward growth of plant shoot is seen in negative geotropism. Upward growth of plant shoot, plant shoot जो है अपवर्ड ग्रोथ करता है, निगेटिव जियोट्रॉपिज्म हो गया, सही है। लेकिन upward growth of plant root, यहाँ पे प्लांट रूट का अपवर्ड ग्रोथ नहीं है, वो डाउनवर्ड ग्रोथ है, जो कि यहाँ पे अगर ये अपवर्ड ग्रोथ हो जाएगा तो ये तो निगेटिव जियोट्रॉपिज्म हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, रूट तो टुवर्ड अर्थ होता है, तो यहाँ पे ये हमारा गलत स्टेटमेंट हो गया, क्योंकि यहाँ पे ये अपवर्ड ग्रोथ लिख दिया, अपवर्ड लिखा, ऊपर से यहाँ पे क्या कर दिया, पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म कर दिया, और यहाँ पे ये गलती कर दिया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी जो है upward growth of plant root is seen in negative geotropism होना चाहिए, पॉजिटिव नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हमसे क्या पूछा गया था, फॉल्स स्टेटमेंट।
नेक्स्ट देखिए, amylin is a hormone secreted by which of the following. जो एमाइलिन होता है वो किसके थ्रू सिक्रीट होता है? तो देखिए alpha cells of islet of Langerhans of pancreas, beta cell of islet of Langerhans of pancreas, या फिर delta cell of islet of Langerhans of pancreas, या फिर न्यूरोहाइपोफाइसिस ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड। तो याद रखना यहाँ पे चलिए बताते हैं कि जो हमारा पैंक्रियाज होता है, सबसे पहले तो जो पैंक्रियाज होता है वो मिक्स ग्लैंड होता है, ये आप लोगों को पता होगा। जो पैंक्रियाज होता है ये मिक्स ग्लैंड होता है। अब मान लीजिए ये हमारा क्या हो गया, पैंक्रियाज, और यहाँ पे क्या है, ये हो गया हमारा आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस। और यहाँ पे होते हैं थ्री टाइप्स के सेल, एक होता है हमारा अल्फा सेल, एक होता है हमारा बीटा सेल, एक होता है यहाँ पे डेल्टा सेल। ये हो गया हमारा डेल्टा सेल। तो याद रखना यहाँ पे आप जो अल्फा सेल होता है यहाँ से क्या रिलीज होता है, क्या सिक्रीट होता है, यहाँ से होता है हमारा ग्लूकेगॉन। क्या होता है, ग्लूकेगॉन। जो बीटा सेल होता है यहाँ से होता है सिक्रीट क्या, इंसुलिन, इंसुलिन हार्मोन। और जो डेल्टा सेल है यहाँ से क्या सिक्रीट होता है, सोमैटोस्टेनिन हार्मोन, सोमैटोस्टेनिन हार्मोन। तो जो अल्फा सेल्स होता है वहां से ग्लूकेगोन, जो बीटा सेल है यहाँ से इंसुलिन, जो डेल्टा सेल है वहां से सोमैटोस्टेनिन। तो याद रखना आपसे डिफरेंट डिफरेंट सेट में जो है कभी अल्फा सेल कभी बीटा सेल, कभी पूछेगा कि ग्लूकेगोन कहाँ से सिक्रीट होता है, कभी इंसुलिन। लेकिन यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया है, एमाइलिन। तो याद रखना यहाँ पे नोट करके इसके नीचे लिख लेना, amylin is co stored and co secreted with insulin by pancreatic islet of beta cell. यानी जो इंसुलिन है इसी के साथ में ही सिक्रीट होता है एमाइलिन। तो इसको आप याद रख लेना। तो अगर इंसुलिन जो है वो बीटा सेल से सिक्रीट हो रहा है और एमाइलिन इंसुलिन के साथ सिक्रीट हो रहा है तो एमाइलिन भी कहाँ से सिक्रीट होगा, बीटा सेल से। तो इसको जो है आप याद रखना। तो क्या हो गया यहाँ पे हमारा, amylin is secreted, a hormone secreted by which of the following. तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा beta cells of islets of Langerhans of pancreas. Next question देखिए, which of the following gland is devoid of duct? Which of the following gland is devoid of duct? तो देखिए यहाँ पे फिर से मतलब वही हमारा जो है इंडोक्राइन सिस्टम से ही यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो जो हमारे पास ग्लैंड होते हैं, तो देखिए जो हमारे पास ग्लैंड होते हैं, ग्लैंड में क्या क्या होते हैं, एक होता है हमारा एक्सोक्राइन ग्लैंड, एक्सोक्राइन ग्लैंड, एक होता है endocrine gland, exocrine gland and endocrine gland. अब यहाँ से आपके आपसे क्या पूछा गया है, डिवॉइड ऑफ डक्ट, यानी डक्ट किसमें नहीं होता है। यहाँ से आप, यहाँ पे आपसे डिवॉइड ऑफ डक्ट ना बोल के बोल सकता है कि डक्टलेस, कौन डक्टलेस होता है या फिर डिवॉइड ऑफ डक्ट होता है, सेम ही बात हो रही है। तो देखिए एक्सोक्राइन और ये हो गया इंडोक्राइन। इंडोक्राइन मीन्स हम क्या बोल सकते हैं, जो कि हमारे शरीर के अंदर है, यानी इंडोक्राइन। इंडोक्राइन क्या होता है, ये सिक्रीट करेगा हार्मोन्स को और ये डायरेक्टली हमारे ब्लड में जो है हार्मोन्स को सिक्रीट करेगा और ब्लड के थ्रू वो हमारे डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट तक पहुंच जाएंगे। यानी क्या इंडोक्राइन, यानी जो इंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं, क्या उनको किसी डक्ट की ज़रूरत है? क्या उनको किसी डक्ट की ज़रूरत है? तो नहीं है, क्योंकि वो डायरेक्टली हमारे ब्लड में सिक्रीट हो रही हैं। लेकिन जो एक्सोक्राइन ग्लैंड होता है, ये हमारे मतलब ये हमारे ब्लड में डायरेक्टली सिक्रीट नहीं होते हैं। ये यहाँ पे जब मतलब ये सिक्रीट होते हैं कहीं और, लेकिन इनका फंक्शन होता है कहीं और। तो जब ये डायरेक्टली ब्लड में सिक्रीट नहीं होते हैं और इनका जो सिक्रीशन है उसको कहीं लेके जाना है तो वो किसके थ्रू जाएंगे, वो जाएंगे किसी डक्ट के थ्रू, और जहाँ पे काम होना है वहाँ पे ये जाएंगे। तो जो एक्सोक्राइन होते हैं वो डक्ट के थ्रू जाएंगे, जो इंडोक्राइन होते हैं वो तो डायरेक्टली ब्लड में सिक्रीट हो रहे हैं तो उनको किसी डक्ट की जरूरत नहीं है। तो याद रखना एक्सोक्राइन क्या होते हैं, ये मतलब विथ डक्ट होते हैं, यानी हम ये डक्टस होते हैं, यहाँ पे डक्ट होता है। लेकिन जो इंडोक्राइन ग्लैंड होती है यहाँ पे डक्ट लेस होती है, ये डिवॉइड ऑफ डक्ट होती है, यानी यहाँ पे कोई भी डक्ट नहीं होता। तो सिंपली आपको डिवॉइड ऑफ डक्ट या डक्टलेस की बात करें तो आपको इंडोक्राइन ग्लैंड ढूंढना है। तो इंडोक्राइन ग्लैंड यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, लीवर होगा नहीं, सलाइवरी ग्लैंड होगा नहीं। तो यहाँ पे आप सोचेंगे पैंक्रियाज जो है वो एक्सो इंडो दोनों है, तो हम यहाँ पे पैंक्रियाज को नहीं लगाएंगे, यहाँ पे हम लगाएंगे थायराइड ग्लैंड को। तो आपको इंडोक्राइन ग्लैंड में कौन कौन से ग्लैंड आते हैं, यहाँ पे आपकी pituitary gland, pineal gland, hypothalamus, thymus gland, thyroid gland, parathyroid gland, ovary, testis और यहाँ पे एड्रीनल ग्लैंड्स। तो ये सारे के सारे क्या हो गए, ये आपके इंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं। और आपसे यहाँ से खूब सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इंडोक्राइन ग्लैंड मतलब कौन कहाँ से सिक्रीट होता है और मतलब आ, कौन सा ग्लैंड कौन सा हार्मोन सिक्रीट करता है और उन हार्मोन के ज़्यादा सिक्रीट हो जाने से यानी हाइपर सिक्रीशन से या हाइपो सिक्रीशन से कौन सा डिजीज होता है, कौन क्या होता है। तो यहाँ पे आपको हार्मोन चैप्टर को बहुत अच्छे से करना है क्योंकि हार्मोन से हर सेट में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इतना आपको समझ में आया होगा। ग्लैंड टू टाइप्स के, एक्सोक्राइन, इंडोक्राइन। इंडोक्राइन क्या होते हैं, ये मतलब डायरेक्टली ब्लड में सिक्रेट करते हैं, तो यहाँ पे कोई डक्ट की जरूरत नहीं होती, यानी डक्टलेस होते हैं। तो जब भी आपसे डक्टलेस या डिवॉइड ऑफ डक्ट पूछेगा तो आप क्या बताएंगे, इंडोक्राइन ग्लैंड में जितना एग्जाम्पल अभी मैंने आपको बताया उसमें से कोई सा भी दिया होगा तो आपका वही आंसर हो जाएगा।
तो यहाँ पे क्या हो गया, डिवॉइड ऑफ डक्ट यानी डक्टलेस क्या हो गया, थायराइड ग्लैंड। नेक्स्ट देखिए, which of the following is a true statement among the following. Liver is an endocrine gland. जो लीवर है ये इंडोक्राइन ग्लैंड है, नहीं जी एक्सोक्राइन ग्लैंड है। पिट्यूटरी है सेवरल डक्ट, पिट्यूटरी अभी हमने आपको बताया ये डक्टलेस होती हैं। Sebaceous gland consist of duct, नहीं जी सीबेसियस ग्लैंड ये डक्टलेस नहीं, ये डक्ट नहीं होता, ये डक्टलेस होती हैं। Pancreas has no duct, pancreas जो होती हैं बोला जा रहा है कि इसमें कोई भी डक्ट नहीं होता, तो पैंक्रियाज में यहाँ पे डक्ट होता है, लेकिन ये तो मिक्स ग्लैंड है तो यहाँ पे डक्ट होगा भी और नहीं भी होगा। तो एक मिनट, तो यहाँ पे याद रखना अभी हमने आपको क्या बताया, जो हमारे इंडोक्राइन ग्लैंड होते हैं उसमें हमने आपको कई सारे एग्जाम्पल बताए, pituitary, pineal, hypothalamus, thymus, thyroid, parathyroid, adrenal, ovary and testis. तो इसमें से सीबेशियस ग्लैंड हमारे इंडोक्राइन में नहीं आ रहा, यानी यहाँ पे ये कैसा होगा, इसमें डक्ट होगा, ये डक्टलेस नहीं होगा, डक्ट होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, sebaceous gland consist of duct, ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रू स्टेटमेंट हो जाएगा, क्योंकि सीबेसियस ग्लैंड हमारा इंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, एक्सोक्राइन ग्लैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is true about certain modes of asexual reproduction. तो यहाँ पे क्या हो गया, फर्स्ट हमारा budding in seen in amoeba, parthenogenesis offspring have haploid chromosome number, regeneration is seen in planaria, fertilization is seen in parthenogenesis. तो यहाँ पे देखिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में हमको ट्रू स्टेटमेंट यहाँ पे ढूंढना है। तो budding in seen in amoeba, जो बडिंग है वो अमीबा में होता है तो ऐसा नहीं है, बडिंग जो है वो हाइड्रा में देखने को मिलता है हमको। Parthenogenesis of offspring have haploid number तो नहीं। Regeneration is seen in planaria, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। जो प्लेनेरिया है यहाँ पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके थ्रू होता है, रीजनरेशन, यानी यहाँ पे अगर प्लेनेरिया है तो उस वो मान लीजिए दो पार्ट में डिवाइड हो गया तो ये अलग अलग प्लेनेरिया पूरी तरह से दोबारा बन जाएगा, यानी यहाँ पे रीजनरेशन होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पार्थिनोजेनेसिस में क्या होता है, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following mammals have longest gestation period. तो याद रखना जो एलिफेंट होता है, एलिफेंट क्या होता है, इसका गेस्टेशन पीरियड क्या होता है, सबसे लंबा होता है, यानी जैसे हाथी सबसे बड़ा होता है उसी तरह से इसका जेस्टेशन पीरियड भी क्या होता है, लॉन्गेस्ट होता है। तो इन सब का नंबर जो है हम आपको जो है टेलीग्राम पे लिख के भेज देंगे, आप इसको लर्न कर लेना। बाई चांस यहाँ से अगर क्वेश्चन बनता है कुछ और तो वो भी आप जो है यहाँ पे याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट देखिए, which of the following hormone is release only in female human beings, यानी यहाँ पे आपको हार्मोन्स ढूंढना है जो कि केवल फीमेल ह्यूमन बींग्स में क्या होता है, रिलीज होता है। तो याद रखना थायरॉक्सिन, एड्रीनलिन, ग्लूकेगोन, तो ये जो है मेल फीमेल सब में रिलीज होता है। लेकिन जो ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन यानी एच सी जी, इसको हम क्या बोलते हैं, एच सी जी, जो कि केवल प्रेगनेंसी के टाइम पे रिलीज होता है ये हार्मोन, और ये केवल किसमें बन, अगर केवल प्रेगनेंसी के टाइम पे रिलीज होता है तो जाहिर सी बात है किसमें रिलीज होगा, फीमेल में। तो ऐसा हार्मोन जो कि केवल फीमेल में रिलीज होता है तो वो होता है ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। जब प्रेगनेंसी के दौरान ये चेक किया जाता है प्रेगनेंसी है या नहीं, तो उसमें भी किस हार्मोन्स का पता लगाया जाता है, वो होता है ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। तो अगर आपसे पूछा जाए प्रेगनेंसी को चेक करने के लिए कौन सा मतलब हार्मोन्स यूज होता है, तो याद रखना ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। तो यहाँ पे ये केवल फीमेल से रिलेटेड हार्मोन है जो कि केवल फीमेल में रिलीज होता है, तो हो गया ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, which of the following organism have protein but lack nucleic acid in their genome, यानी यहाँ पे आपको बताना है जो कि उसमें प्रोटीन होता है लेकिन न्यूक्लिक एसिड नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको क्या क्या दिया गया है, साइनोबैक्टीरिया, वायराइड्स, बैक्टीरियोफेज, प्रियॉन्स। तो बैक्टीरिया, इसको अभी आप काट दीजिए, साइनोबैक्टीरिया नहीं। अब यहाँ पे जब हम न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे वायराइड्स, बैक्टीरियोफेज, प्रियॉन्स ये हो सकता है। बैक्टीरियोफेज क्या होता है, जब हम इसका नाम सुनते हैं बैक्टीरियोफेज तो दिमाग में आता है कि कोई बैक्टीरिया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। बैक्टीरियोफेज क्या है, वायरस विच इन्फेक्ट बैक्टीरिया, यानी ये एक ऐसा वायरस है जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है। तो बैक्टीरियोफेज क्या हो गया, वायरस इन्फेक्टिंग बैक्टीरिया, यानी बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करने वाला वायरस, यानी बैक्टीरियोफेज क्या है, एक वायरस, लेकिन ये भी इसका आंसर नहीं है। अब यहाँ पे देखिए वायराइड्स और प्रियॉन्स, तो यहाँ पे वायरस, वायराइड्स और प्रियॉन्स ये तीन कॉन्सेप्ट होते हैं जो कि आपको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ने को मिलता है, एनसीईआरटी में वहाँ इसके बारे में दिया गया है। तो जो वायरस होते हैं, वायरस की जब आप बात करते हैं तो वायरस इंट्रासेलुलर पैरासाइट होते हैं, या तो इनमें डीएनए होता है या फिर आरएनए होता है, दोनों एक साथ कभी नहीं हो सकते हैं। और जो वायरस होता है ये नॉन सेलुलर होता है, यानी इसको हम ए सेलुलर भी बोल सकते हैं। अब जब बात करते हैं वायराइड्स और प्रियॉन्स की, तो जो वायराइड्स होता है यहाँ पे प्रोटीन कोट क्या होता है, एब्सेंट होता है। प्रोटीन कोट क्या होता है, एब्सेंट होता है, लेकिन न्यूक्लिक एसिड क्या होता है, प्रेजेंट होता है। लेकिन जब बात करते हैं प्रियॉन्स की, तो प्रियॉन्स में क्या होता है, ओनली प्रोटीन, यानी यहाँ पे केवल प्रोटीन होता है, जबकि न्यूक्लिक एसिड क्या होता है, एब्सेंट होता है, कोई भी जेनेटिक मटेरियल यहाँ पे नहीं होता है। तो ऐसे हम देखेंगे जो हमारा आंसर है वो क्या हो जाएगा, प्रियॉन्स। क्या हो जाएगा, प्रियॉन्स। तो कभी-कभी आपसे इनका साइज पूछ लेता है, तो याद रखना सबसे बड़ा साइज जो होता है बैक्टीरिया का होता है, उसके बाद वायरस प्लस प्रियॉन्स, इन दोनों का साइज सेम होता है। और जो वायराइड्स होते हैं इनका साइज क्या होता है, ये सबसे छोटा होता है, तो याद रखना। और यहाँ पे आपसे एक चीज़ और पूछा जाता है, जो वायराइड्स होते हैं, जो वायराइड्स होते हैं ये एक डिजीज कॉज करते हैं जिसको हम बोलते हैं पी एस टी डी। क्या बोलते हैं? पी एस टी डी, यानी पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज। क्या कॉज करते हैं? Potato spindle tuber disease. अगर आपसे पूछे वायराइड कौन सा डिजीज कॉज करते हैं, P S T D, potato, potato spindle tuber disease. और यहाँ पे जो प्रियॉन्स होते हैं ये कौन सा डिजीज कॉज करते हैं? न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, जिसमें आता है हमारा एक B S E, B S E एक होता है, C T D, sorry C J D होता है, और यहाँ पे एक एस सी होता है, एस सी रेपीज, जो कि सीप में होता है। तो जो बी एस ई है इसको हम बोलते हैं बोवाइन स्पॉन्जीफॉर्म इंसेफेलो, इंसेफेलोपैथी। तो जो बी एस ई है इसका फुल फॉर्म क्या है? बोवाइन स्पॉन्जीफॉर्म इंसेफेलोपैथी, जिसको हम बोलते हैं mad cow disease, mad cow disease. तो ये किसके थ्रू होता है? ये होता है प्रियॉन्स के द्वारा। और सी जे डी क्या होता है? क्रुटफेल्ट जैकब डिजीज, ये भी किसके थ्रू होता है? प्रियॉन्स के थ्रू। तो ये जो है इसको आप नोट कर लेना, क्योंकि यहाँ से भी बार बार मतलब ये रिपीटेशन हुआ है इसका। कभी साइज पूछ लेंगे तो कभी पूछेंगे किसमें न्यूक्लिक एसिड है प्रोटीन नहीं है, तो किसमें प्रोटीन है न्यूक्लिक एसिड नहीं है। तो जब हम बात करते हैं कि प्रोटीन है लेकिन न्यूक्लिक एसिड नहीं है, तो वो हमारा क्या हो जाएगा? Prions. Prions, P for prions, P for protein, यानी प्रियॉन्स में प्रोटीन है न्यूक्लिक एसिड नहीं है। वायराइड्स में क्या होता है? न्यूक्लिक एसिड है लेकिन प्रोटीन नहीं है। तो इस तरह से इसको आप याद रख सकते हैं, साइज भी याद कर सकते हैं। अब देखिए, in genetic code the codon A U G code for which amino acid. तो जब आप बायोटेक्नोलॉजी पढ़ते हैं तो वहां पे आपको ये पढ़ने को मिलता है ए यू जी जो है, इसको हम इतना आसानी से तो नहीं समझा सकते, लंबा कॉन्सेप्ट है ये भी, तो अभी याद रखिए ऐसे ही इसको हम अलग से क्यों ना हम ऐसा करें कि मतलब जो थोड़े लंबे कॉन्सेप्ट हैं उनको एक वीडियो के थ्रू वहाँ पे धीरे धीरे सॉल्व कराते जाएं। आप लोग बताइएगा। ए यू जी जो होता है यहाँ पे genetic code codon A U G codes for which amino acid, तो ये होता है मेथियोनिन के लिए। नेक्स्ट देखिए, in evolution which of the following correspond to current epoch. यहाँ पे करंट इपोच यानी जो ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड है, यहाँ पे करंट इपोच क्या चल रहा है, तो वो है हमारा होलोसीन। हम आपको इवोल्यूशन चैप्टर दूसरे वाले यूट्यूब चैनल पे करवाए हैं, तो वहाँ आप देखेंगे तो ये सब कुछ हमने वहाँ पे बताया हुआ है इवोल्यूशन चैप्टर में कि मतलब इन इनका ऑर्डर किस तरह से होता है, सबसे पहले क्या था, फिर क्या था, फिर क्या था, इस तरह से हम आपको बताए हुए हैं।
नेक्स्ट देखिए, which of the following is known as the edaphic factor. Edaphic factor यहाँ पे किसको हम बोलते हैं? तो याद रखना इडेफिक फैक्टर किससे रिलेटेड होता है? ये रिलेटेड होता है सॉइल से। जहां भी नाम आता है इडेफिक फैक्टर तो याद रखना ये किससे रिलेटेड होगा? सॉइल से रिलेटेड होगा, मिट्टी से। नेक्स्ट है which of the following is a false statement. यहाँ पे आपको फॉल्स स्टेटमेंट बताना है। Sunlight is an abiotic factor, बिल्कुल सही है। सनलाइट क्या है? एबायोटिक फैक्टर है। सनलाइट के साथ साथ यहाँ पे एयर, वाटर, ये सबके सब क्या है? एबायोटिक फैक्टर। लेकिन हम बात करें बैक्टीरिया की तो बैक्टीरिया क्या है हमारा? बायोटिक फैक्टर, यानी जो जीवित है वो बायोटिक, जो नॉन लिविंग है वो एबायोटिक। तो ये दोनों तो सही हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं autecology involve the study of individual species, synecology involve the study of individual species. तो यहाँ पे ऑटेकोलॉजी, सिनेकोलॉजी, जब आप इकोलॉजी चैप्टर करते हैं तो वहाँ पे आपको ये पढ़ने को मिलता है। तो जो ऑटो ऑटेकोलॉजी है ये स्टडी ऑफ इंडिविजुअल स्पीसीज होता है। जब हम एक इंडिविजुअल स्पीसीज की बात करते हैं तो वो होता है हमारा ऑटेकोलॉजी। लेकिन जब हम एक कम्युनिटी की बात करते हैं तो एक कम्युनिटी में डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज होंगी। तो जब हम पूरे कम्युनिटी की बात करेंगे तो वो हमारा सिनेकोलॉजी होता है। लेकिन सिनेकोलॉजी में यहाँ पे इंडिविजुअल स्पीसीज दे दिया तो ये हमारा रॉन्ग हो जाएगा। तो हमसे रॉन्ग यहाँ पे पूछा गया तो क्या हो जाएगा? फोर्थ हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमसे फॉल्स पूछा है। तो synecology involve the study of individual species, ये हमारा गलत है, यानी ऑप्शन के थ्रू तो यही हमारा क्या है, सही है। Ozone layer is present in which region of atmosphere, ये भी आपसे कई बार पूछा गया है कि जो ओजोन लेयर होता है ये एटमॉस्फेयर के किस रीजन में आपको देखने को मिलता है। तो याद रखना जो ओजोन लेयर है ये आपको स्ट्रेटोस्फीयर में देखने को मिलता है। कहाँ पे? स्ट्रेटोस्फीयर। तो यहाँ पे आपसे कभी-कभी पूछा है कि जैसे आपसे पूछ लेंगे कि ट्रोपोस्फीयर कहाँ से कहाँ तक इसकी रेंज क्या है, तो जीरो टू टेन किलोमीटर क्या है हमारा troposphere, ten to fifty stratosphere, fifty to eighty mesosphere. तो आपसे इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा गया है, आगे हम उसको डिस्कस करेंगे। तो देखिए ओजोन लेयर कहाँ पे मिलता है? स्ट्रेटोस्फीयर में, इसको याद रख लेना। ओ यस, ओ यस यानी ओ यस, ओजोन कहाँ पे मिलता है? स्ट्रेटोस्फीयर में। ओजोन जो होता है इसका फॉर्मूला ओ थ्री होता है। और ओजोन हमको किस रेज से बता, बचाता है? यूवी रेज से बचाता है। यहाँ पे कभी-कभी पूछा जाता है यूवी रेज में सबसे हानिकारक कौन होता है? यूवी सी रेज जो होता है ये सबसे ज़्यादा हानिकारक होता है। ओजोन की थिकनेस किस में मापते हैं? डॉप्सन में मापते हैं। और यहाँ पे मतलब किसके वजह से ओजोन लेयर में ह्रास होता है, यानी होल्स किसके वजह से होता है? सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो ये कुछ पॉइंट आप यहाँ पे याद रख लेना। कभी-कभी आपसे पूछा जाता है ओजोन डे कब मनाया जाता है, तो ये भी याद रख लेना सिक्सटीन सितंबर को। तो ओजोन डे सिक्सटीन सितंबर।
नेक्स्ट देखिए, which of the following harmful radiation is observe मतलब एब्जॉर्ब बाय ओजोन लेयर। तो ओजोन लेयर किस यहाँ पे कौन से रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो वो है हमारा यूवी रेज, यूवी रेडिएशन। तो ये अभी हमने आपको बताया। नेक्स्ट देखिए, the unique functional role of each species in an ecosystem is known as. यहाँ पे जब हम बात करते हैं unique functional role of each species, तो ये होता है हमारा, तो यहाँ पे देखिए जैसे आप देखते होंगे जैसे कोई बिल्ली है तो बिल्ली क्या करती है, वो एक निश्चित एरिया तक रहती है और वो मतलब अपना भोजन करती है, इस तरह से मतलब उसका फंक्शन होता है। तो इसी तरह से हर एक स्पीसीज होते हैं जिनका एक दायरा फिक्स होता है। तो जब हम मतलब उनका कुछ एक मतलब फिक्स उनका काम होता है, तो उस तरह से the unique functional role of each species, यानी जितने भी स्पीसीज हैं जो मतलब जैसे काऊ हो गया, कैट हो गई, लॉयन हो गया, तो इन सब का जो फंक्शनल रोल है वो भी क्या है, यूनिक फंक्शनल रोल। तो each species in an ecosystem, इसको हम बोलते हैं इकोलॉजिकल निसे। क्या बोलते हैं, इकोलॉजिकल निसे। यहाँ पे इकोलॉजिकल बैलेंस, इकोटोन, इकोस्फीयर, ये सब क्या है, इसको हम अलग वीडियो में आपको अच्छे से क्लियर कर देंगे सारा एग्जाम्पल के थ्रू, क्योंकि एक्सप्लेनेशन बहुत ज़्यादा लंबा जा रहा है, हमको पता है आप लोग बोर भी हो जाएंगे। तो आप लोगों को कैसा एक्सप्लेनेशन चाहिए ये ज़रूर बता देना, अभी तो हम डिटेल में ही लेके चल रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, जब यूनिक और फंक्शनल रोल की बात करेंगे तो ये हमारा आएगा निसे, तो इसको आप याद रखना। नेक्स्ट देखिए, sunken stomata and reduce leaf size are the adaptation seen in which plant. यानी जो संकेन स्टोमेटा है और reduce leaf size, leaf size है, ये ऐसा एडेप्टेशन किस प्लांट में मिलेगा, हाइड्रो हाइड्रोफाइट, हेलोफाइट, इपीफाइट या जेरोफाइट। यानी जो संकेन स्टोमेटा है और रिड्यूस लीफ साइज, तो ऐसा मतलब एडेप्टेशन किस प्लांट में मिलेगा, जहां पे बहुत ज़्यादा पानी की कमी होगी। तो पानी की कमी होगी, पानी की कमी कहाँ होगी, यानी जो ड्राई एरिया है, ड्राई एरिया, तो जो ड्राई एरिया उसको हम क्या बोलते हैं, जेरो, यानी जेरो। जेरो मीन्स क्या होता है, शून्य, यानी जहाँ पे कुछ भी नहीं है। और फाइट मीन्स क्या होता है, प्लांट, यानी ऐसे प्लांट जो कि जेरोफाइट होते हैं, जो कि ड्राई एरिया में रहते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, जेरोफाइट्स, यानी जो कि ड्राई एरिया में रहते हैं। और जो जेरोफाइट होते हैं उन्हीं का एडेप्टेशन होता है कि वो संकेन स्टोमेटा होता है उनमें और रिड्यूस लीफ साइज होता है, ताकि वहाँ से मतलब ट्रांसपिरेशन, ट्रांसपिरेशन रेट जो है उनका वो कम हो सके, बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी वहाँ से ट्रांसपिरेट ना हो सके, इस वजह से यहाँ पे संकेन स्टोमेटा होता है और जो लीफ साइज है वो रिड्यूस हो जाती है।
नेक्स्ट, और यहाँ पे जीरोफाइट में आता क्या है हमारा, जैसे ओपोन्सिया जिसको हम बोलते हैं नागफनी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे which of the following is a secondary consumer in food chain. Food chain में कौन सेकेंडरी कंज्यूमर है? अब देखिए सेकेंडरी कंज्यूमर, तो सबसे पहले आप क्या देखेंगे, सबसे पहले आता है हमारा, एक सेकेंड, सबसे पहले हमारे पास आता है प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर के बाद आता है primary consumer, then secondary consumer. तो देखिए सब, सबसे पहले प्रोड्यूसर में क्या आता है, प्लांट। प्राइमरी में क्या आएगा, जो प्लांट को खाएगा, तो प्लांट को खाने वाले डियर हो सकते हैं, यहाँ पे टाइगर नहीं होगा। सबसे पहले ग्रीन प्लांट क्या हो गया, प्रोड्यूसर। अब ग्रीन प्लांट को रैबिट भी खाएगा और यहाँ पे डियर यानी हिरन भी खाएगा। ऐसा नहीं है कि रैबिट हिरन को या हिरन रैबिट को खा जाएगा, क्योंकि ये दोनों क्या होते हैं, शाकाहारी। और जो शाकाहारी होते हैं हमारे हर्बीवोर्स जो होते हैं वो प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं। तो यहाँ पे सेकेंडरी कंज्यूमर, वैसे तो जो टाइगर है ये टर्सरी कंज्यूमर यानी टॉप कंज्यूमर में आता है, लेकिन अब यहाँ पे हमको ऑप्शन में टाइगर मिल रहा है तो हम इसी को क्या मान लेंगे, सेकेंडरी कंज्यूमर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, टाइगर सेकेंडरी कंज्यूमर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए which of the following is a conventional source of energy. Conventional source of energy, तो ये आपको जब आप क्लास एट, क्लास एट साइंस की एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो वहाँ पे एक चैप्टर है कोल एंड पेट्रोलियम, तो वहाँ से ये आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पे दिया गया है। तो देखिए जो यहाँ पे कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी की जब बात करते हैं तो कन्वेंशनल यानी यहाँ पे हम बोल सकते हैं जिस जो कि एग्जॉस्टिबल होता है, जो कि एक टाइम के बाद ख़त्म हो सकता है, जिसको हम यहाँ पे नाम दे सकते हैं, कभी-कभी आपसे पूछा भी जाता है नॉन रिन्यूएबल, यानी जिसको हम दोबारा से नहीं बना सकते हैं, नॉन रिन्यूएबल है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, चाहे आप इसी को कन्वेंशनल बोलिए, नॉन रिन्यूएबल बोलिए या फिर एग्जॉस्टिबल बोलिए, यानी जिसका अमाउंट जो है वो लिमिटेड है, थोड़े टाइम बाद वो ख़त्म हो सकता है। तो यहाँ पे कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी में क्या-क्या आ जाएगा, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस और यहाँ पे मिनरल्स जितने भी हैं, फॉरेस्ट हो गया हमारा, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, वाइल्ड लाइफ हो गया, ये सब के सब क्या होते हैं, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। जब हम बात करते हैं नॉन कन्वेंशनल की तो इसी को हम बोलते हैं इनएग्जॉस्टिबल या फिर रिन्यूएबल, जिसको हम दोबारा से बना सकते हैं, जो कि कभी ख़त्म ही नहीं होगा। यानी यहाँ पे दोबारा से बनाने की बात नहीं, मतलब हम बोल सकते हैं कि जो कि कभी ख़त्म ही नहीं होगा, हमेशा चलता रहेगा, जिसके रिसोर्स अनलिमिटेड हैं और ये जो है इन्वायरमेंट को पोल्यूट नहीं करते हैं, इन्वायरमेंट को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे क्या होता है हमारा सनलाइट होता है, सनलाइट कभी ख़त्म नहीं हो सकता। एयर हो गया हमारा, solar energy, wind energy, tidal energy, geothermal energy, biogas, इन सबको क्या कर सकते हैं हम खुद बना सकते हैं। तो ये सबके सब क्या हो गए, नॉन सॉरी रिन्यूएबल या फिर नॉन कन्वेंशनल या फिर इनएग्जॉस्टिबल। तो आपसे कन्वेंशनल पूछा है तो कन्वेंशनल में क्या क्या हो जाएगा, कोल, पेट्रोलियम, यहाँ पे आपका हो जाएगा Natural gas, minerals, wild life, forest, electricity, ये सब के सब क्या हो जाएंगे, कन्वेंशनल। तो कन्वेंशनल में क्या आ गया हमारा, कोल यानी कोयला। नेक्स्ट देखिए, which of the following is a nitrogen fixing bacteria. जब आप मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर करते हैं तो वहाँ पे नाइट्रोजन साइकिल दिया हुआ है और नाइट्रोजन साइकिल में हम बहुत सारे बैक्टीरिया पढ़ते हैं कि मतलब उसको किस तरह से नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं वो। तो अभी के लिए याद रखिए राइजोबियम जो है ये नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है। हम आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन एक अलग से वीडियो में करा देंगे, वहाँ पे जितने भी बैक्टीरिया दिए हैं मतलब कौन क्या करता है वहाँ पे डिटेल से ट्रिक के थ्रू बता देंगे कैसे लर्न करना है, क्या करना है, सब कुछ, क्योंकि अभी यहाँ पे बहुत लंबा हो जाएगा। और यहाँ से क्वेश्चन बने भी हैं, इस बार केवीएस में भी आया हुआ था और देखिए ये DSSSB में पूछा हुआ है। नेक्स्ट देखिए, which of the following is a major green house gases which contribute to global warming. यहाँ पे जितने भी दिए हैं ozone, nitrogen, carbon dioxide, sulphur, ozone को छोड़ के जितने भी हैं ये सबके सब, एक मिनट, सल्फर, नाइट्रोजन ये सब कुछ नहीं। यहाँ पे मेजर ग्रीन हाउस गैसेस की बात ही क्या करनी, ग्रीन हाउस गैसेस क्या क्या होते हैं, सी ओ टू हो गया आपका, सी एस फोर हो गया, सी एफ सी हो गया और एन टू ओ हो गया। तो आप देखेंगे इसमें से केवल कार्बन डाइऑक्साइड ही है जो कि ग्रीन हाउस गैस है, तो यहाँ पे मेजर लिखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। इनको इस तरह से देना था, ऐसा ऑप्शन देना था, फिर पूछना था कौन मेजर है। तो अगर बाई चांस आपके सामने इस तरह से ऑप्शन आता है और फिर मेजर पूछता है तो याद रखना जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है ये मेजर होता है। ये कितना होता है, सिक्सटी परसेंट होता है, C S four twenty percent होता है, C F C fourteen percent के आसपास होता है और जो नाइट्रस ऑक्साइड है ये सिक्स परसेंट के आसपास। तो आप देखेंगे एन सी ई आर टी में एक पाई चार्ट बना के इस तरह से दिया हुआ है, मतलब ऐसे ऐसे करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following pollutant is a component of acid rain. Acid rain का कंपोनेंट क्या है, तो डायरेक्टली याद रखिए, एक है हमारा सल्फ्यूरिक एसिड, एक है हमारा नाइट्रिक एसिड। तो ये भी जहां भी आपको ये एसिड रेन का कंपोनेंट पूछता है, या तो हमारा H two O, H two S O four या फिर एच एन ओ थ्री होगा, तो उसमें से कुछ भी आप लगा सकते हैं जो भी दिया होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे Minamata disease is cause due to which of the following pollutant. अब यहाँ पे देखिए कभी आपसे मिनीमाता पूछेगा, कभी कभी इटाई इटाई पूछेगा, या फिर कभी आपसे यहाँ पे प्लम्बिज्म पूछ सकता है। तो याद रखना जो मरकरी होता है, मरकरी के थ्रू यहाँ पे क्या होता है, मिनेमाता डिजीज। जो मिनेमाता डिजीज है ये मरकरी के थ्रू होता है। जो कैडमियम है, कैडमियम से क्या होता है, इताई इताई, इटाई इटाई या इताई इताई जो भी बोलिए। और लेड जो होता है हमारा लेड पॉइजनिंग की वजह से होता है प्लम्बिज्म, प्लम्बिज्म। तो ये आप जो है एक जगह नोट कर लेना, क्योंकि इस तरह से क्वेश्चन आपसे कई बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following cause biomagnification in food chain. ये फिर से इकोसिस्टम का क्वेश्चन है, बायोमैग्निफिकेशन किसके वजह से होता है, तो याद रखना D D T, D D T.
नेक्स्ट देखिए यहाँ पे which of the following disease is cause due to the poisoning with cadmium. अभी हमने आपको बताया कैडमियम की वजह से क्या होता है, कैडमियम की वजह से इताई इताई, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इताई इताई डिजीज किसकी वजह से होता है, कैडमियम पॉइजनिंग की वजह से। नेक्स्ट देखिए which of the following global convention was form to reduce the green house gases. अब यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे कन्वेंशन देखने को मिलते हैं, कन्वेंशन या फिर प्रोटोकॉल की बात हम करते हैं तो यहाँ पे Kyoto protocol, Montreal protocol, Tokyo convention या फिर सिडनी कन्वेंशन। तो सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पे क्योटो प्रोटोकॉल और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पूछे जाते हैं। तो जो क्योटो प्रोटोकॉल होता है ये हमारा ग्रीन हाउस गैसेस से संबंधित होता है, यानी जब हम बात करते हैं ग्रीन हाउस गैसेस के इमिशन को रिड्यूस करने की तो वहाँ पे आता हमारा क्योटो प्रोटोकॉल। लेकिन जब हम बात करते हैं ओजोन से रिलेटेड यहाँ पे, तो यहाँ पे आता हमारा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है इसका एग्रीमेंट हुआ था 1987 में, डेट भी याद रख लेना बाई चांस पूछ लें तो। 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हमारा एग्रीमेंट साइन हुआ था। और जो यहाँ पे क्योटो प्रोटोकॉल है ये, ये यहाँ पे एडॉप्ट किया गया था 11 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानबे को। और ये फोर्स में कब आया था, यानी वर्किंग में कब आया था, ये 16 फेब 2005 में। तो इस तरह से इसको भी आप जो है नोट कर लेना, क्या पता अभी तो पूछें किससे रिलेटेड है, तो हर बार तो ऐसा पूछेंगे नहीं कि किससे रिलेटेड है। यहाँ पे आपसे पूछ सकते हैं कि कब इसको एडॉप्ट किया गया, कब फोर्स में आया, इस तरह से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो याद रखना क्योटो प्रोटोकॉल ग्रीन हाउस से रिलेटेड है, लेकिन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन से रिलेटेड है। तो यहाँ पे कंफ्यूज भी हो सकते हैं हम। तो देखिए मो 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 यानी एम और ओ यानी मॉन्ट्रियल कॉल ओजोन से रिलेटेड है, और क्योटो प्रोटोकॉल किससे रिलेटेड है, ग्रीन हाउस यानी के जी के जी। इस तरह से कुछ भी करके याद रख लेना ताकि कंफ्यूज मत हो आप। नेक्स्ट देखिए which of the following global convention was form to control the ozone depletion. अब देखिए ओजोन डिप्लीशन की जब हम बात कर रहे हैं तो अभी हमने आपको बताया मो यानी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन डिप्लीशन से रिलेटेड है, तो क्या हो जाएगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल यहाँ पे ओजोन डिप्लीशन। नेक्स्ट देखिए the world environment day is observe on which day, यानी जो वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे है सबको पता होगा ये फिफ्थ जून है हमारा। इस बार इसका थीम क्या है, यानी 2023 का थीम क्या है, ये आप कमेंट करके बताना, क्योंकि आप करंट अफेयर तो पढ़ते ही होंगे, अगर नहीं पढ़ते हैं तो शुरू कर दीजिए, अदरवाइज कुछ नहीं होने वाला। यहाँ पे करंट अफेयर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके जीके में पूछे जाएंगे, तो इस वजह से इसको इग्नोर मत करना, याद रखना। और इसको पता होगा तो लिख देना, नहीं पता होगा तो ढूंढ के बताना, पर बताना जरूर इस बार वर्ल्ड इन्वायरमेंट का जो थीम है वो क्या है 2023 का।
यहाँ पे देखिए blue revolution is associated with which of the following, जो ब्लू रिवोल्यूशन है वो किससे रिलेटेड है? तो यहाँ पे देखिए ब्लू रिवोल्यूशन, जब हम ब्लू रिवोल्यूशन की बात करते हैं तो ये आता है हमारा एक्वाकल्चर यानी मैराइन लाइफ से रिलेटेड होता है। तो ब्लू रिवोल्यूशन हो गया हमारा एक्वाकल्चर। सेरीकल्चर क्या होता है हमारा? सेरीकल्चर यानी रेशम कीट से संबंधित है, यानी सिल्क फॉर्मेशन से। एग्रीकल्चर यानी यहाँ पे हमारा फसल वगैरह जो हो गया, ग्रीन रिवोल्यूशन जिसको हम बोल देते हैं एग्रीकल्चर में। और वर्मी कल्चर यानी यहाँ पे हम बात करते हैं अर्थवॉर्म यानी केचुआ जो हो गया हमारा, वो है हमारा केचुआ पालन यानी वर्मी कल्चर। और जब हम बात करते हैं विटीकल्चर, तो विटीकल्चर रिलेटेड होता है हमारा अंगूर की खेती से यानी ग्रेप से। तो ये हो गया हमारा विटीकल्चर। तो कल्चर भी आप जो है याद रख लेना। अब यहाँ पे देखिए कुछ और रिवोल्यूशन होते हैं हमारे, जैसे येलो रिवोल्यूशन। तो येलो रिवोल्यूशन किससे रिलेटेड होता है? इडिबल ऑयल प्रोडक्शन से रिलेटेड। गोल्डन रिवोल्यूशन जो होता है वो फ्रूट, हनी, वेजिटेबल्स इन सबके प्रोडक्शन, प्रोडक्शन से क्या होता है, रिलेटेड होता है। व्हाइट रिवोल्यूशन की बात करें तो वो मिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है। तो इस तरह से इसको आप जो है एक जगह नोट कर लेना। Anthrax disease in cattle occurs due to infection with which organism. जो एंथ्रैक्स डिजीज है कैटल में वो किसके थ्रू होता है, किसके इन्फेक्शन से होता है? तो याद रखना बैक्टीरिया के थ्रू। जितने भी डिजीज होते हैं चाहे वो प्लांट में और एनिमल में, उसको हम अलग से वीडियो के थ्रू बता देंगे, उसको आप उस लिस्ट को जो है याद रख लेना। नेक्स्ट देखिए bird flu is cause due to which virus. जो बर्ड फ्लू होता है वो किसके वजह से होता है? तो वो होता है एच फाइव एन वन। तो ये याद रखना, ये जो है DSSSB में एक बार नहीं दो बार पूछा हुआ है कि बर्ड फ्लू किसके थ्रू होता है। तो याद रखना ये होता है हमारा H five N one, confuse मत होना। तो फ्रेंड्स आप जो है यहाँ पे हमारा फोर्टी क्वेश्चन कंप्लीट होता है। हमने कुछ क्वेश्चन में आप देखे होंगे कि लास्ट में हमने बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता। जैसे यहाँ पे नाइट्रोजन साइकिल की बात करें या और जो भी कॉन्सेप्ट है उसको हम अलग वीडियो के थ्रू आपको कॉन्सेप्ट को प्रोवाइड कर देंगे ताकि आप वहाँ पे एक बैक्टीरिया नहीं जितने भी एग्जाम्पल है सब कुछ याद कर सकें। आप जो है अपना फीडबैक देना मत भूलना। अगर आप चाहते हैं इससे एक्सप्लेनेशन को और कम कर दिया जाए तो वो भी हम कर देंगे। तो इस वीडियो में यहीं तक, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, be happy, be positive.